नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। Doubtnut की इस लाइव क्लास में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की इस क्लास की हम बात करें तो आज हम क्या करेंगे, तो आज हम एक नया चैप्टर शुरू करेंगे और चैप्टर बहुत ही इंटरेस्टिंग है। इसका नाम है संस्कृतियों का टकराव, है ना। तो ये जो चैप्टर है आज जो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, तो फटाफट से आ जाइए और बिना किसी देरी के जो है इस क्लास को फटाफट से ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। कॉमेंट्स लगा दो जरा, चलिए चलिए फटाफट से आ जाओ। हेलो बेटा, hello hello everyone, hello everyone, आ जाओ आ जाओ जल्दी जल्दी से आ जाओ। हेलो बेटा, hello, good evening, good evening, good evening everyone, आ जाओ आ जाओ जल्दी से आ जाओ, फटाफट फटाफट से आके जो है इस क्लास को जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। चलिए तो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो अच्छा, ये जो चैप्टर है बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, है ना। तो इस चैप्टर को पढ़ने से पहले हम थोड़ा सा ना कुछ बैकग्राउंड में जान लेते हैं कि अब तक हम इस चैप्टर पे कैसे आए हैं, क्योंकि आपकी जो ग्यारहवीं की इतिहास है वो सारे जो चैप्टर जो हैं जुड़े हुए हैं, है ना। थोड़ा सा इससे पहले चैप्टर चलते हैं। छठवां जो चैप्टर था, छठवां सातवां आठवां है शायद, तो उस चैप्टर में तीन वर्ग जो चैप्टर था, चैप्टर का नाम था तीन वर्ग, है ना। तो उस चैप्टर में हमने क्या पढ़ा था बेसिकली कि जो यूरोप था पूरा, जब रोमन साम्राज्य टूटा तो उसके बाद यूरोप पूरा बिखर जाता है, है ना, पूरा यूरोप बिखर जाता है, रोमन साम्राज्य भी पूरा बिखर जाता है और इनमें से जो है कुछ छोटे छोटे जो अलग अलग जो राज्य हैं वो निकलते हैं और यहीं से शुरू होता है सामंतवाद। तो आपने देखा वहाँ पे कि उस चैप्टर में कैसे पादरी वर्ग अलग हो गया, सामंत वर्ग अलग हो गया और कृषक वर्ग निकल के आया। और ये प्रथा जो है अच्छा खासा सत्रहवीं अठारहवीं सदी तक चली है, अठारहवीं सदी तक तो चली चली है प्रथा है सामंतवाद की। उसके बाद हमने क्या पढ़ा, उसके बाद हमने जाना संस्कृतियों के बारे में। अब ये संस्कृति जो थी, इसके अगले चैप्टर की बात कर रहा हूं मैं, और यहाँ पर हमने बात की किसके बारे में, यूरोप की संस्कृति के बारे में, और कैसे जो है उसमें सुधार आने शुरू होते हैं। क्योंकि अब तक क्या था, अब तक तो वर्ग जो है बटा हुआ था, अब कैसे जो है पुनर्जागरण होता है यूरोप का, रिनेसा का जो पीरियड बोलते हैं यूरोप का, पुनर्जागरण का जो युग बोलते हैं वो शुरू हुआ। वो हमने चैप्टर सेवन में जाना कि कैसे जो है एक अंधकार के युग से यूरोप जो है एक पुनर्जागरण के युग में आता है। फिर यहाँ पर जो आप बोल सकते हो जो मानवतावाद होता है, मानवता के सिद्धांत जो होते हैं उन पर ज़्यादा आप बोल सकते हो जोर दिया जाता है। और यहाँ पर आप बोल सकते हो कि जो चर्च की कुरीतियाँ हैं, कैथोलिक चर्च की जितनी भी कुरीतियाँ थी उनको क्रिटिसाइज किया जाता है भाई। बहुत सारी चीज़ें जो है यहाँ पर आपको देखने को मिलती हैं भाई, ठीक है। तो यहाँ पर देखा गया कि कैसे कैसे जो है अलग अलग दार्शनिक जो थे निकल के आते हैं सामने, और भाई यहाँ पर यह देखा जाता है कि कि कैसे जो है वो अपने चीज़ों को जो है अपनी अपनी संस्कृति को जो है एक नए अंदाज से देखते हैं। फिर यहाँ पे बहुत सारी जो वैज्ञानिक खोजें होती हैं वो होने लगती हैं, अलग अलग चीज़ें जो है यहाँ पर देखने को मिलती हैं।
अगर हम बात करें इस चैप्टर की संस्कृतियों का टकराव, तो ये चैप्टर किससे संबंधित है? तो ये चैप्टर जो है पिछले वाले चैप्टर से संबंधित है। तो यहाँ पर जो हमने संस्कृतियों वाला चैप्टर पढ़ा था, संस्कृति जो चैप्टर था उसमें हम यूरोप की संस्कृति के बारे में पढ़ रहे थे, उसमें हमने जाना कि कैसे जो है यहाँ पर पुनर्जागरण होता है। और यहाँ पर एक चीज़ और होती है, एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ होती है कि यूरोप जो था ना, यूरोप उस टाइम पर यूरोप में कई सारी खोजें हुई और यूरोप में कई सारे नाविक भी निकले। जैसा आपने देखा होगा भारत की जो खोज हुई किसने की, वास्को दा गामा ने। अमेरिका की खोज किसने की, कोलंबस ने। तो ये सब कहाँ के थे, यूरोप के ही थे भाई, कोई पुर्तगाल का था, कोई स्पेन का था, है ना। और इस रेस में सबसे आगे स्पेन और पुर्तगाल के लोग थे, और स्पेन और पुर्तगाल कहाँ पर है, यूरोप में है। अब यहाँ पर होता क्या है, जब कोलंबस अपना जहाज लेकर निकलता है इंडिया की खोज में, भारत की खोज में, लेकिन गलती से वो खोज लेता है अमेरिका को। और जब अमेरिका को वो खोज लेता है, दक्षिण अमेरिका और उत्तर अमेरिका, है ना, दक्षिण अमेरिका और उत्तर अमेरिका को जब खोज लेता है, नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका से बोलते हैं, यहाँ पर एक बहुत बड़ी खोज मानी जाती है, क्योंकि अमेरिका जो था वो संसाधनों से प्रचुर एक देश था, देश नहीं था कॉन्टिनेंट था, सॉरी देश तो नहीं बोल सकते। उस टाइम पर जो कॉन्टिनेंट था अमेरिका पूरा, अगर हम बात करें दक्षिण अमेरिका की, उत्तरी अमेरिका की, तो यहाँ पर प्रचुर मात्रा में जो है खनिज उपलब्ध थे और यूरोपियन जो थे, यूरोपियन जो लोग थे उन्हें सिर्फ खनिजों से ही मतलब था। तो जब यूरोपीय लोग अमेरिका जाते हैं और कैसे उनकी जो संस्कृति होती है, यहाँ पे जो मूल निवासी होते हैं अमेरिका की, उनकी जो संस्कृति होती है और जो यूरोप की संस्कृति होती है उनमें कैसे टकराव होता है और किन किस किस तरीके से जो है यहाँ पर अमेरिकी संस्कृति को जो है बिल्कुल खत्म कर दिया जाता है, नष्ट कर दिया जाता है, तो वो सारी जो चीजें हैं हम वो इस चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं। संस्कृतियों का टकराव, यहाँ पर किसके बीच में टकराव हो रहा है, किन संस्कृतियों के बीच में टकराव हो रहा है, तो यहाँ पर जो अमेरिका की संस्कृति है और जो यूरोप की संस्कृति है, इन दोनों के बीच में जो है टकराव देखने को मिल रहा है, उसको ही जो है हम पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर में। तो I hope आपको ये जो चैप्टर है थोड़ा सा इतना जो है क्लियर हो गया होगा। ठीक है, क्लियर हुआ। चलिए तो आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा परिचय देख लेते हैं। देखो है ना, यहाँ पर थोड़ा सा जो इंट्रोडक्शन है इस चैप्टर का वो देख लेते हैं। तो देखो पंद्रहवीं सदी से सत्रहवीं सदी के बाद जो है मध्य यूरोप वासियों एवं उत्तरी व दक्षिणी अमेरिका के मूल निवासियों के बीच में जो कई संघर्ष हुए। किसके बीच में भाई? देखो पहले सत्रहवीं सदी की बात हो रही है, पंद्रहवीं से सत्रहवीं सदी की। तो देखो पंद्रहवीं से सत्रहवीं सदी क्या बोला जाता है भाई? ये पुनर्जागरण बोला जाता है। किसका पुनर्जागरण बोला जाता है? यूरोप का। तो यूरोप में कई वैज्ञानिक खोजें हुई, इनके नाविक जो थे पूरी दुनिया में नई नई जगहों को ढूंढ रहे थे, नए नए रास्ते ढूंढ रहे थे, है ना। तो उन्हीं में से जो है कोलंबस थे भाई, है ना। कोलंबस कहाँ के थे भाई? स्पेन के थे। कुछ अपने पुर्तगाली साथियों के साथ निकले थे और उन्होंने जो है गलती से अमेरिका को खोज दिया, खोजने गए थे भारत को। तो इसी में जो है यहाँ पर जो यूरोपवासी होते हैं, है ना, और जो उत्तरी और अमेरिकी, दक्षिणी अमेरिकी के जो मूल निवासी होते हैं, इनके बीच को जो संघर्ष दिखाया है उसको हमने बोल दिया है कि संस्कृतियों का टकराव। इस अवधि में जो है विभिन्न खनिजों की प्राप्ति हेतु जो है यूरोप वासियों ने कई अज्ञात महासागरों में साहसपूर्ण अभियान किए, जिस जिनके जो है मध्य मध्य में जो है उन्होंने नए नए जो है व्यापारिक मार्गों की खोज की या फिर खोजा। अब यहाँ पे क्या हुआ भाई, जो यूरोप वासी थे ना यूरोप के, तो यूरोप वासियों को किसकी जरूरत थी? खनिज की। अब यूरोप में इतने ज्यादा खनिज है नहीं, है ना, और तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो है अलग अलग अभियान चलाए, अलग अलग अभियान चलाए। और जब अलग अलग, और एक पूरी जो एक लाइन है ना, आप उनके जो एक बहुत बड़े पादरी थे, कोई पोप थे बहुत बड़े, उन्होंने एक लाइन खींच दी थी, एक इमेजिनरी लाइन थी, इमेजिनरी मतलब वो रियल में नहीं थी, एक काल्पनिक एक उन्होंने लाइन बना दी और बोला कि भाई इधर की खोज ये करेगा, इधर की खोज ये करेंगे, सब अपनी खोज में निकल गए। एक काल्पनिक लाइन बना के जो है उन्होंने ये बता दिया, पूरा मतलब पूरा बांट लिया कि यूरोप के कुछ हिस्सों पे इतने ये यूरोपियन जो देश हैं ये जाएँगे, इतने हिस्से पे ये यूरोपियन देश जाएँगे। ये बांट लिया ऐसे कि पुर्तगाल के जो पुर्तगाली जो होंगे वो इधर चले जाएँगे ढूँढने, वो इधर चले जाएँगे, ऐसे करके जो है पूरे यूरोप को जो है बांट लिया गया यहाँ पे, ठीक है ना। और यहाँ पे जो है अभियानों के लिए निकल जाते हैं। सर्वप्रथम जो है स्पेन और पुर्तगाल के निवासियों ने विभिन्न व्यापारिक मार्गों की जो है खोज प्रारंभ की। तो भाई अगर हम बात करें कोलंबस की, वास्को दा गामा की, तो इन्होंने जो है यहाँ पर ये किसके थे, स्पेन और पुर्तगाल के तो थे। जैसे हम बात करें वास्को दा गामा कहाँ का था, पुर्तगाली था, कोलंबस स्पेन का था। इन देशों के नाविकों ने एक पोप से उन देशों पर शासन करने का अधिकार प्राप्त किया जिन्हें जो है वे भविष्य में खोजेंगे, है ना। मैंने बोला ना पोप ने बांट दिया है ना, जैसे स्पेन जो था, पुर्तगाल जो है, इन्होंने आपस में बांट लिया, और ये किसने बांटा, पोप ने। पोप ने जो है इन्हें अधिकार दिया, पोप ने जो है इन्हें अधिकार दिया उस टाइम पर कि जाओ जाके जो है यहाँ पर देश दुनिया की जो है नई नई जगहों की खोज करो और इन पे राज करो। चौदह सौ बानवे में जो है स्पेन के शासकों ने के जो है <clears throat> तत्वाधान, मतलब इनकी देखरेख में, है ना, मेटली निवासी क्रिस्टोफर कोलंबस पूर्व की ओर यात्रा करते करते जिन प्रदेशों में पहुँचा उसे जो है इंडीज अर्थात भारत एवं भारत के पूर्व में स्थित देश समझा गया। मतलब क्या हुआ, देखो जैसे उधर देखो ना, आपने सुना होगा एक टीम का नाम सुना होगा वेस्ट इंडीज, है ना, इंडीज क्यों बोलते हैं ऐसे? तो हुआ ये कि देखो ये देखो अगर आप देखोगे पूरा ये, तो देखो ये यूरोप है और यहाँ पर भारत है, भारत है इधर, है ना। और इधर जो है यहाँ पर आप देखोगे ये सा-, ये, अ, साउथ अमेरिका है और ये नॉर्थ अमेरिका दक्षिण, तो वो इधर पहुँच गया था इधर, है ना। इधर बहुत सारे कैरेबियन आइलैंड थे इधर, भारत तो इधर था। तो इसने यहाँ पे क्या बोला गया, यहाँ पे जब ये आया तो इसने बोल दिया कि भाई ये तो इंडिया है, इंडीज बोल दिया, है ना। तभी यहाँ के जो लोग थे उन्होंने क्या बोला जाने लगा, इंडीज बोला जाने लगा, है ना। उस जगह को इंडीज जो है बोला जाने लगा, है ना। अर्थात भा-, भारत एवं भारत के पूर्व में स्थिति स्थित देश, भारत के जो पूर्व में जो स्थित देश जो थे उन्हें क्या बोला जाने लगा, इंडीज बोला जाने लगा। उस समय जो है उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका में जो है दो प्रकार की संस्कृतियों के लोग रहते थे। एक और कैरेबियन क्षेत्र था, कैरेबियन आप, आ, जैसे आप देखोगे ना इधर साइड जब आओगे तो इधर साइड बहुत सारे कैरेबियन आइलैंड थे, इधर नीचे दक्षिण की तरफ आओगे कैरेबियन, तो यहाँ पर कैरेबियंस रहते थे, बहुत सारे यहाँ पर समूह रहा करते थे, बहुत अलग अलग संस्कृतियों के लोग रहा करते थे। एक थे कैरेबियन क्षेत्र, जैसे आपने देखा होगा पायरेट्स ऑफ द कैरेबियन, ठीक है। तो कैरेबियन क्षेत्र और ब्राजील में छोटी निर्वाह अर्थव्यवस्थाएँ थी, जबकि दूसरी ओर विकसित खेती और खनन पर आधारित शक्तिशाली राष्ट्र राजतांत्रिक व्यवस्थाएँ थी। एक तरफ तो भाई बहुत सारे, एक तरफ अलग अलग संस्कृतियाँ हैं, दूसरी तरफ जो है प्रॉपर यहाँ पर राजतंत्र चल रहा है, ठीक है। मैक्सिको और मध्य अमेरिका, अमेरिका के <clears throat> एजटेक और माया समुदाय तथा पेरू के इक्का समुदाय के समान यहाँ भव्य वास्तुकला थी। अब बेसिकली यहाँ पर संस्कृतियों की बात हो रही है। जैसे हम बात करें मैक्सिको और मध्य अमेरिका की, मैक्सिको और मध्य अमेरिका की हम बात करें तो यहाँ पर एजटेक है ना, एजटेक और माया समुदाय यहाँ पर बहुत प्रसिद्ध थी। माया, माया की संस्कृति ये बहुत पुरानी, बहुत ही प्राचीन संस्कृति थी। पेरू की हम बात करें, पेरू जगह है, पेरू के इक्का का समुदाय, इक्का संस्कृति, इक्का की संस्कृति बोली जाती है, ये भी बहुत ही प्राचीन संस्कृति है। यहाँ पर जो है, यहाँ पर इनकी जो वास्तुकला थी वो भव्य थी। मतलब इनकी जो चीजें मिली हैं, इनके जो बहुत सारे अवशेष वगैरह जो मिले हैं, जो भी चीजें प्राप्त हुई हैं, ये बहुत सारी प्राप्त हुई हैं हमें। इनकी history बहुत रिच थी। दक्षिणी अमेरिका की खोज और बाद में बाहरी लोगों का यहाँ बसना यहाँ के मूल निवासी और उनकी संस्कृतियों के लिए जो है विनाशकारी सिद्ध हुआ। अब हुआ क्या भाई, जब सब कुछ ठीक चल रहा था, सब कुछ जो है बढ़िया चल रहा था, जब तक जो है यूरोपीय लोग वहां नहीं गए थे। अब कोलंबस वहां पहुंच गया भाई। अब इनकी जो मेन नियति थी क्या थी भाई, संसाधनों पे थी, वहां के जो खनिज है उन पर थी, सिल्वर गोल्ड वगैरह बहुत प्रचुर मात्रा में था। कहां पर, अमेरिका में। अब इनको क्या करना था, इनको जो है अमेरिका को कैसे भी ना कैसे भी करके जो अपने वश में करना था। और क्योंकि तकनीकी रूप में, वैज्ञानिकी रूप में जो है बहुत आगे बढ़ रहे थे, इनके पास नए नए हथियार थे, नई नई खोजें थी इनके पास में, है ना, कई सारी जो दिशा यंत्र था उसका आविष्कार कर लिया था, इन्हें पता था कहाँ जाना है कहाँ नहीं जाना। तो यहाँ पर जब वो लोग आए, किसकी बात कर रहा हूँ, जब यूरोपियंस की हम बात कर रहे हैं, जब स्पेनिश पुर्तगाली लोग जब आए यहाँ पर, तो ये इनके लिए जो है विनाशकारी सिद्ध हुआ, क्योंकि ये जो लोग थे वो बाहरी दुनिया से काफी अलग थलग थे। ठीक है, यूरोपवासी अफ्रीका के गुलाम पकड़कर जो है यहाँ खरीद कर उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका के खानों और बगानों में काम करने के लिए बेचने लगे। अब हुआ क्या, होता क्या था सुनो, अब यहाँ पर एक ट्रेड हुआ करता था, बिजनेस हुआ करता था। अफ्रीका जो था, है ना, इसको भी अमेरिका ने गुलाम बना लिया था। अफ्रीका से क्या होता था, अफ्रीका से ट्रेड हुआ करता था। यहाँ पे गुलाम जो थे, है ना, इनको जो है बिठाकर कहाँ ले जाया जाता था, अमेरिका में। जो आज के टाइम पर आपको जो अफ्रीकी अमेरिकी मिलते हैं, ब्लैक अमेरिकन मिलते हैं, वो कहाँ से आए हैं, तो उनके जो पूर्वज थे वो कभी ना कभी अफ्रीका में रहते होंगे, उन्हें जो है गुलाम बनाकर अमेरिका में ले जाया गया होगा। वहां पर जो खदान है, बगान जो है, वहां पे, वहां पे उन्हें काम करवाया होगा और धीरे धीरे ऐसे करके उन्होंने अमेरिका में ही अपना घर परिवार बसा लिया। ठीक है ना। तो यहाँ पे होता क्या था, अफ्रीका से गुलाम पकड़कर जो है ये खरीद कर कहाँ बेचते थे, दक्षिण अफ्रीका में, है, दक्षिण अमेरिका में, सॉरी अफ्रीका में नहीं, अमेरिका में, अमेरिका में, ठीक है। और खानों बगानों में इनसे काम करवाया जाता था, जिससे जो है दास व्यापार की प्रथा शुरू हुई। यहां से एक नई दास जो व्यापार था, दास प्रथा जो थी, दास प्रथा क्या थी, मतलब यहाँ पर गुलामों को खरीदा जाता था और उन्हें उनसे जो है काम करवाया जाता था। कैरेबियन आइलैंड में बेचते थे इन्हें, अमेरिका के कैरेबियन, जो दक्षिण अमेरिका है, इधर ही जो है कैरेबियन आइलैंड जो है, यहाँ पर इन्हें भेजा जाता था और बड़ी बड़ी बहुत ही ज़्यादा जो है बुरी कंडीशन में जो है इनसे काम करवाया जाता था। अमेरिका के लोगों पर जो है यूरोपियों की विजय का एक दुष्परिणाम यह हुआ कि अमेरिकी लोगों की जो है पांडुलिपियों और स्मारकों को निर्मणता नष्ट कर दिया गया। अब यहाँ पर दिक्कत क्या हुई, जब जब अमेरिका, बेटा अमेरिका थोड़ा गलत लिखा हुआ देख लेना, अमेरिका के जो लोग पे जो है बहुत ही गंदा असर पड़ा यूरोपियों का। यूरोपियों ने इन्हें हरा दिया। जैसे आपने टेंथ में भी एक चैप्टर पढ़ा होगा, भूमंडीकृत विश्व का बंदा, उसमें क्या क्या हुआ था यहाँ पर ध्यान करो। जब यूरोपीय वासी, जब यूरोपवासी जब यहाँ पर आए, यूरोपवासी जब यहाँ पर आए तो क्या किया उन्होंने, उन्होंने जो है चेचक बीमारी फैला दी। तो 40 परसेंट जो थे, 40 परसेंट जो नेटिव अमेरिकन थे, जो अमेरिका के मूल निवासी थे, ये तो 40 से 50 परसेंट खत्म हो गए। आधी से ज्यादा आबादी तो उन्होंने ऐसी खत्म कर दी, है ना। और उसी के साथ साथ क्या हुआ, जो अमेरिका के लोग थे ना, इनकी जो पुरानी चीजें थी, पांडुलिपि, पांडुलिपि मतलब जो पुराने जो लेख मिलते हैं लिखे हुए, है ना, और जो भी इनकी स्मारक थी, इनको जो है नष्ट कर दिया गया। तभी आप देखते हो आज के टाइम पर अमेरिका के बारे में हमारे पास कोई भी ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं होती। अमेरिका के बारे में हमारे पास कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है ज्यादा उनकी history के बारे में, और जो भी लिखा वगैरह मिलता है वो सारा कुछ अमेरिका के बारे में यूरोपियंस ने ही लिखा है। अमेरिका का कोई भी इतिहास नहीं है, कोई भी एक रिच history नहीं है अमेरिका की। आज भले ही अमेरिका दुनिया का सबसे बड़ा, सबसे शक्तिशाली देश है, लेकिन अमेरिका जो था, अमेरिका बहुत ही पिछड़ा हुआ एक आप बोल सकते कॉन्टिनेंट था, दोनों की हम बात करें तो। आज के टाइम पर हमें अमेरिका के बारे में कुछ भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती है, जो भी मिलती है वो यूरोपियंस ने ही अमेरिका के बारे में लिखा है, और चाहे वो गलत लिखा हो सही लिखा हो, ठीक है। तो इन अमेरिकी इन अमेरिकी संस्कृतियों को जो है जानने के लिए अब हमारे पास जो है यात्रा वृतांत, नाविकों की डायरियां तथा राजकीय संग्रहालयों के जो है अभिलेख मुख्य स्रोत बन गए हैं। तो बस वही है कि जो लोग यहाँ पे आए, जिन्होंने कुछ लिखा अपने में, है ना, कुछ जो यात्रा में लिखी लेखा जोखे जो चीज़ें मिलती हैं उनसे जो है यहाँ पर चीज़ें लिख दी गई। दक्षिणी अमेरिका आज भी जो है अपने घने जंगलों और पहाड़ों से ढका हुआ है तथा संसार की सबसे बड़ी नदी अमेज़न रिवर, अमेज़न है ना, मीलों तक वहां के घने जंगली क्षेत्रों को जो होकर बहती है। तो यहाँ पे आप देखोगे आज के टाइम पर भी आप देख लो दक्षिण अफ्रीका में, तो यहाँ पर आज भी क्या है भाई, आज भी यहाँ पर जो है ये जगह जो है बहुत बड़ी जगह है, जंगलों से ढकी हुई है, खूबसूरत जगह है और दुनिया की सबसे बड़ी नदी है, है ना, अमेज़न नदी, ये यहीं से होके जाती है। कैरेबियन द्वीप समूह और ब्राजील के जन समुदाय। अब यहाँ पे थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं किसके बारे में, जो कैरेबियन आइलैंड्स हैं, है ना, जो कैरेबियन द्वीप समूह जो है, अलग अलग छोटे छोटे द्वीप जो है, महाद्वीप जो, छोटे छोटे द्वीप जो है, उनके बारे में बात कर लेते हैं, और फिर ब्राजील के जो जन समूह है उनके बारे में बात कर लेते हैं। तो जैसे हम बात करें आरावाकी लुकायो, आरावाकी लुकायो जो है समुदाय के लोग जो है कैरेबियन सागर में स्थित छोटे छोटे सैकड़े द्वीप समूह, जिन्हें आज क्या बोलते हैं, बहामा, आज के टाइम पर भी है बहामा, तथा बृहत्तर <clears throat> एंटिलीज में रहते थे। किसका बात हो रही है यहाँ पर, यहाँ पर बात हो रही है अरावाकी लुकायो, एक समुदाय का नाम है। क्या है ये? ये एक समुदाय का नाम है और इनके लोग जो है कहाँ रहते हैं भाई, कैरेबियन सागर में। कैरिबियन सागर की हम बात करें, यहाँ पर ही ये क्या है, ये द्वीप समूह है, बहुत सारे छोटे छोटे द्वीप समूह है, जैसे कैरिबियन सागर है आप देखोगे, है ना, और यहाँ पे ये जो है छोटे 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 द्वीप समूह है, है ना, और इनमें जो है जो ये जो सैकड़ों द्वीप समूह है ना, क्या बोलते हैं भाई, बहामा बोलते हैं, यहाँ पर ही रहते हैं। तथा हम बात करें किसकी भाई, वेहतर एंटलीज की बात करें, है ना, यहाँ पर रहते हैं। कैरिब नाम के एक खूखार कबीले ने उन्हें जो है लघु एंटील प्रदेश से खदेड़ दिया था। अब बात करें हम पहले जो कहाँ पर रहते थे, कैरिब नाम का जो खूखार जो ये कबीला था, इसने क्या किया था भाई, यहाँ पर ये जो लोग रहा करते थे एंटलीज प्रदेश में, एंटलीज प्रदेश के जो लोग थे इन्हें जो है उखाड़ के किसने फेंक दिया था, कैरिब। इसकी इसकी क्या है history है, है ना। आरावाकी जो है लोग शांतप्रिय थे, लेकिन हम बात करें किसकी, आरावाकी की। आरावाकी के लोग काफी शांतप्रिय थे, लेकिन ये जो कैरिब के लोग, लोग थे ये काफी खूंखार थे। इन्होंने जो है एंटलीज जो प्रदेश के लोग थे इन्हें उखाड़ के फेंक दिया, वहां पर कब्जा कर लिया। लेकिन हम बात करें आरावाकी के, आरावाकी के जो लोग थे काफी शांतप्रिय थे, है ना, और ये लड़ने की अपेक्षा जो है बातचीत पर जो है ज्यादा विश्वास रखते थे। वे कुशल नौका निर्माता भी थे भाई, नाव भी बनाते थे, नौका निर्माता भी थे अच्छे खासे भाई, है ना। आरावाकी लोग जो है खेती, शिकार और मछली पकड़कर अपना जीवन निर्वाह करते थे। तो ये किसकी कहानी है भाई, तो ये जो है कैरिबियन द्वीप समूह की जो है कहानी है, है ना। आरावाकी की हम बात करें, आरावाकी लोग जो है खेती में मक्का, मीठे आलू और अन्य कंदमूल तथा कसावा पैदा करते। तो अब सुनो, यहाँ पे बहुत सारी चीजें ऐसी, जैसे मूंगफली हो गई, आलू हो गए, शकलकंदी हो गई, ये सब जो है अमेरिका में ही डिस्कवर हुआ था। इससे पहले कोई जानता भी नहीं था। आज के टाइम पर जो तुम खाते हो ना आलू, सब्जियों का राजा से बोला जाता है, ये भी अमेरिका में ही डिस्कवर हुआ है। आरावाकी लोगों में जो है बहुविवाह प्रथा प्रचलित थी। वे अपने वंश के बुजुर्गों के अधीन संगठित थे तथा जीवजाति थे। मतलब ये लोग जो लोग थे बहु, यहाँ पे आप बोल सकते हो बहुविवाह, मतलब बहुत सारे विवाह भी करते थे, बहुविवाह बहुत सारे। अरावाकी लोग जो है सोने की गहने पहनते थे, परंतु जो है यूरोप वासियों की तरह जो है सोनों को, सोने को उतना महत्व नहीं देते थे। क्यों नहीं देते थे? क्योंकि अमेरिका में प्रचुर मात्रा में सोना मौजूद था जो यूरोपीय वासी लूट के ले गए। यदि उन्हें जो है कोई यूरोपीय सोने के बदले कांच के मन के देता था तो वे खुश होते थे। सोच के देखो, मतलब मैं तुम्हें जो है कोई कांच की चीज दे रहा हूं, मैं बोल रहा हूं तुम अपने सोने की जेवर जो है मेरे को दे दो, उसके बदले मैं तुम्हें कांच का कोई सुंदर सा तोहफा दे रहा हूं, तो आप क्या करोगे? आप हंसोगे। लेकिन ये लोग जो है अपने सोने को जो है ज्यादा महत्व नहीं देते थे, क्योंकि सोना बहुत ज्यादा था अमेरिका में, क्योंकि उन्हें जो है कांच का मन का जो है ज्यादा सुंदर दिखाई देता था। अब जो चीज ज्यादा सुंदर दिखाई देगी वही तो देंगे। अब बेचारे वो सीधे साधे लोग थे, तो कुछ भी सुंदर सा बना के कांच का दे दिया उन्हें तो वो सुंदर लगेगा, ज्यादा चमकेगा, है ना, उसके बदले उन्हें सोना दे दिया। अब भाई उस कांच की कितनी ही वैल्यू है, सोना तो बहुत महंगा है, लेकिन उन्हें इस बात की जो है समझ बिल्कुल भी नहीं थी। आरावाकी लोगों की जो है बुनाई की कला जो है बहुत उन्नत थी, जिससे जो है यूरोपीय लोग पसंद करते थे, है ना। अब बात कर रहे हैं किसकी, तुपिनाम्बा समुदाय। तुपिनाम्बा समुदाय जो था, तुपिनाम्बा समुदाय के लोग जो है दक्षिणी अमेरिका के पूर्वी समुद्री तट पर और ब्राजील नामक जो है पेड़ों के जंगलों में बसे हुए थे। अब ये ये ब्राजील का समुदाय है बेसिकली, है ना। किसका समुदाय है? ब्राजील का। जैसे हम बात करें किसकी बात कर रहा हूं मैं? हम मैं बात कर रहा हूं, रुको, तुपीनाम्बा। ये तुपीनाम्बा समुदाय जो था ये कहाँ का था भाई? तो ये था दक्षिण अमेरिका का। दक्षिण अमेरिका में जो पूर्वी समुद्र है, है ना, और ये जो ब्राजील जो देश है, नामक पेड़ों के जंगलों के जंगलों में बसा हुआ था, बसे हुए गांव में रहते थे। ब्राजील पेड़ के नाम पर ही जो है ब्राजील देश का नाम पड़ा। ब्राजील नाम का क्या होता है? एक पेड़ होता है, है ना, और इसी नाम पर क्या पड़ा? इसी नाम पर जो है ब्राजील देश का नाम पड़ा। तो इतना जो है ये क्लियर हो सकता है ना। अब जैसे बात करें तुपीनाम्बा लोग जो है खेती नहीं कर सके क्योंकि इनके लिए उन्हें जो है जंगलों को काट कर साफ करना पड़ा। वे जंगलों को काटने के लिए जो है हसिया, दराती, कुल्हाड़ी आदि के बारे में नहीं जानते थे क्योंकि उनके पास लोहा नहीं था। अब दिक्कत क्या थी भाई, तुपीनामा जो लोग थे वो ज़्यादातर जो है शिकार विकार पे जो है ज़्यादा निर्भर रहते थे, खेती नहीं करना जानते थे। क्यों नहीं करना जानते थे? उन्हें जो है खेती के लिए, सोच के देखो कितने पिछड़े हुए लोग थे, इन्हें खेती करने के लिए भाई क्या चाहिए होता है? हसिया, दराती, कुल्हाड़ी वगैरह चाहिए होती है और उसके बारे में जो है ना कोई भी जानकारी नहीं थी। तो ज़्यादातर जो है ये शिकार पर ही निर्भर रहते थे। तो ये कहानी किसकी थी भाई? ये कहानी थी तुपीनाम्बा की, ये ब्राजील में पाई जाती थी। अच्छा, अब यहाँ पे बात कर लेते हैं मध्य और दक्षिण अमेरिका। दक्षिण अमेरिका की बात हो रही है, देखो एक है उत्तरी अमेरिका, ये उत्तरी अमेरिका है, और नीचे क्या है? नीचे जो है दक्षिणी अमेरिका है। तो इसकी हम बात कर रहे हैं। और यहाँ पे क्या है? यहाँ पे कैरिबियन आइलैंड्स हैं ये इधर, ठीक है। तो देखो, और हम यहाँ पे बात करेंगे मध्य और दक्षिण अफ्रीका की राज्य व्यवस्थाएं। अब इनकी कैसी व्यवस्थाएं थी, राज्य में इनकी व्यवस्थाएं कैसी थी, उसकी हम बात कर लेते हैं। तो देखो कैरिबियन और ब्राजील क्षेत्रों के, और ब्राजील की हम बात करें तो ब्राजील इधर कहीं पड़ता है, है ना, इधर इधर नीचे आओगे, इधर कहीं जो है ब्राजील पड़ेगा, ठीक है। तो देखो कैरिबियन और ब्राजील क्षेत्रों के विपरीत जो है मध्य अमेरिका के में जो है कुछ अत्यंत जो है सुगठित राज्य थे। मक्के की उपज जो है एजटेक, ये तो कल ही बताया था मैंने, मक्के की उपज कौन करता है? एजटेक जो थे। माया की हम बात करें, इक्का की बात करें, इन तीनों ही सभ्यताओं में, इन तीनों ही समुदायों में जो है यहाँ पर मक्के की खेती होती थी, है ना। चलिए, तो यहाँ पे वही बात हो रही है, मक्के की उपज जो है एजटेक, माया माया और इक्का जन समुदाय की शहरीकृत सभ्यताओं का जो है आधार बनी। इन शहरों की भव्य वास्तुकला के अवशेष जो है आज भी पर्यटकों को जो है पसंद करते हैं। वास्तुकला क्या होती है इनकी, जो वास्तुकला का मतलब क्या होता है, इनकी जो पुरानी जो चीज़ें इन्होंने बनाई हैं, है ना, तो जो पुरानी अवशेष जो बचे होते हैं बेसिकली इनकी जो जो भी इन्होंने उस टाइम पर जो बिल्डिंगें बनाई, जो भी चीज़ें बनाई, तो उन्हें वास्तुकला बोल देते हैं, ठीक है। तो ये जो वास्तुकला थी बेसिकली, जो आर्कियोलॉजिकल साइट जो है बेसिकली, है ना, इनकी हम बात करें तो ये जो है आज भी पर्यटकों को पसंद आती है। माया, जैसे माया की हम बात करें, माया सभ्यता की हम बात करें तो इन्होंने कुछ अच्छी अच्छी चीज़ें बनाई हैं, कुछ अजूबे बनाए हैं इन्होंने, है ना। इनकी उस टाइम पर बिल्डिंगें जो थी, इनकी जो बड़ी बड़ी इमारतें हुआ करती थी, उन्हें लोग आज भी जो है देखने आते हैं।
सबसे पहले हम बात कर लेते हैं किसके बारे में, एजटेक जन के बारे में बात कर लेते हैं। इसके बारे में बात कर लेते हैं, ये कैसा जन था। तो देखो बारहवीं शताब्दी में जो है एजटेक लोग जो है उत्तर से आकर मैक्सिको की मध्यवर्ती घाटी में बस गए थे। कहाँ से आए थे भाई? उत्तर से आए थे लोग और उत्तरी अमेरिका से, है ना। और यहाँ पर कहाँ बस गए आके? नीचे दक्षिण में, मैक्सिको में आके जो है बस गए। इस घाटी का जो है मैक्सिको नाम उन्होंने अपने देवता मैक्स, मैक्सली के नाम पर जो है रखा था। पहले जो है देवी देवताओं की पूजा हुआ करती थी उस टाइम पर, आप बात करें ज़्यादा यहाँ पर क्रिश्चियनिटी नहीं थी। तो यहाँ पर मैक्सिको का जो नाम है याद रखना, मैक्सी, मैक्सली नाम की जो एक, आप बोल सकते हो एक देवता थे, उनके नाम से रखा गया था। यहाँ पर उन्होंने जो है अनेक जनजातियों को परास्त करके अपने साम्राज्य का जो है विस्तार किया। जब ये यहाँ पर आए उत्तर से तो यहाँ पर अलग दूसरी जनजातियां थी, ये बहुत ताकतवर थे, इन्होंने जो है उन्हें पराजित किया और उन पर जो है कब्जा कर लिया। एजटेक लोग जो है श्रेणीबद्ध थे, है ना। राजा पृथ्वी पर सूर्य देवता का प्रतिनिधि माना जाता था। अब यहाँ पर बेसिकली क्या है, पहले मैंने बताया था ना आपको, पहले राजा जो होते थे वो भगवान का एक प्रतिनिधि माना जाता था, है ना। तो यहाँ पर जो राजा है वो सूर्य देवता जो है, इनकी पूजा हिंदुओं में भी होती है, सूर्य देवता का जो है प्रतिनिधि माना जाता था, है ना। श्रेणी, तभी तो बोला श्रेणीबद्ध थे यहाँ पर, अलग अलग श्रेणियों में बटे हुए थे, इनका समाज जो है पूरी श्रेणियों में बटा हुआ था। योद्धा, पुरोहित और अभिजात वर्गों को सबसे अधिक सम्मान मिलता था। मैंने बताया तो देखो समाज जो है हमेशा से ही स्टार्टिंग से ही जो है वर्गों में बटा चला आ रहा है। तो अगर इनकी सभ्यता की हम बात करें, हम एजटेक सभ्यता की बात करें, तो इनका समाज भी जो है अलग अलग भावों में बटा हुआ था, जिसमें जो है बात हो रही है योद्धाओं की, पुरोहितों की। पुरोहित मतलब जो पंडित वगैरह होते हैं, पूजा पाठ करते हैं। और हम बात करें अभिजात वर्गों की, अभिजात वर्ग कौन से होते हैं? जो अमीर हैं, बहुत कुलीन वर्ग के जो लोग हैं, इनको जो है अधिक सम्मान मिलता था। तो आज के टाइम पर भी तो ये होता है। साथ ही जो है व्यापारियों को भी जो है अनेक विशेष अधिकार प्राप्त थे। और यहाँ पर हम बात करें व्यापारियों की, तो व्यापारियों को भी अच्छे खासे जो है विशेष अधिकार जो है प्राप्त थे। एजटेक लोगों ने जो है मैक्सिको झील, झील में जो है कृत्रिम टापू बनाए। कृत्रिम टापू क्या होता है? कृत्रिम टापू मतलब क्या होता है? मानव से बने, मानवों के द्वारा जो है आर्टिफिशियल, है ना, इसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं? आर्टिफिशियल। तो इन्होंने खुद ही जो है टापू बनाए। इनकी मैक्सिको की जो झील है बहुत सारी, इसमें जो है मानव निर्मित जो है टापू बनाने शुरू किए। उनके द्वारा जो है निर्मित राजमहल और पिरामिड बहुत सुंदर थे, जो आज भी बने हुए हैं, ठीक है, इनकी धरोहरों का हिस्सा है इनकी। ये लोग जो है मक्का, फलियां, कुम्हड़ा, कद्दू, कसावा हो गया, आलू आदि फसलें उगाते थे। एजटेक लोग जो है इस बात का बहुत अधिक ध्यान रखते थे कि उनके जो है सभी बच्चे स्कूल अवश्य जाएं। एजुकेशन पे मतलब एजुकेशन पे जो है इनका विशेष रूप से जो है ध्यान रहता था कि इनका हर एक बच्चा जो है स्कूल जाना चाहिए शिक्षा के लिए। कुलीन वर्ग के जो है बच्चे जो है कालमिकाओ और अन्य बच्चे तोपकली स्कूल में पढ़ते थे। तो स्कूल के नाम भी दे रखे हैं ना। तो भाई हम बात करें कुलीन वर्ग के बच्चे, इनके बच्चे अलग स्कूल में जाया करते थे। जैसे आज की बात करें हम, आज की प्रेजेंट डे की हम बात कर लें तो अमीर बच्चे किसमें जाते हैं भाई? कॉन्वेंट स्कूल में, डीपीएस, पता नहीं कौन कौन सा स्कूल है। और गरीब बच्चे कहाँ जाते हैं? तो भाई ज़्यादा ही गरीब होंगे तो वो प्राइमरी स्कूल में पढ़ते हैं, ठीक है। तो उस टाइम पर भी यही था, जो कुलीन वर्ग के बच्चे थे वो कालमेकाक नाम के स्कूल में जाया करते थे और जो अन्य बच्चे हैं जो मध्यम वर्ग से आते हैं या फिर जो गरीब आते हैं वो जो है तेपोकल्ली नाम के स्कूल में जो है पढ़ते थे, ठीक है ना। अब बात कर लेते हैं किसके बारे में। देखो अभी हमने एजटेक जनों के बारे में बात कर ली, इनके समूह के बारे में बात कर ली, इनके स्ट्रक्चर के बारे में बात कर ली। अब हम बात कर लेते हैं माया के लोगों के बारे में, माया सभ्यता के बारे में बात कर लेते हैं। बहुत पुरानी सभ्यता है। तो देखो मैक्सिको की जो है माया सभ्यता की ग्यारहवीं से चौदहवीं शताब्दी के मध्य उल्लेखनीय प्रगति हुई। इससे पहले का कुछ मिलता नहीं है, लेकिन हाँ ग्यारहवीं शताब्दी और चौदहवीं शताब्दी के बीच में जो है इनके बीच इनकी कुछ चीजें जो है वो लिखी हुई मिलती हैं। मक्के की खेती उनका जो है सभ्यता का मुख्य आधार थी। मक्के की खेती, मक्का जो है वहीं पर मानी जाती है। आज के टाइम पर मक्का जो हम पूरे दुनिया में इस्तेमाल होती है, पॉपकॉर्न भी खाते हो, बहुत सारी चीजें बनती हैं, स्वीट कॉर्न भी खाते हो तुम। तो ये मक्के की जो खेती थी इनके सभ्यता का जो है मुख्य आधार बनी हुई थी, ठीक है। उनके जो है अनेक धार्मिक क्रियाकलाप जो है एवं उत्सव मक्का बोने, उगाने और काटने से जुड़े हुए थे। अब भाई जिस चीज से तुम, जो चीज तुम्हारी आधार बन गई है ना, उस चीज को तुम अपनी धार्मिक चीज मान लेते हो, है ना। तो उसी फसल से संबंधित वो क्रियाकलाप होते थे, है ना, त्योहार मनाए जाते थे, तीज तीज त्योहार जो है मनाए जाते थे, है ना। और ये सारी जो जो भी उनकी परंपराएं थी, जो भी क्रियाकलाप थे, वो उनके मक्का को काट, मक्का को उगाने से काटने तक जुड़े हुए थे। माया लोगों के जो है खेती करने के तरीके उन्नत और कुश, कुशलतापूर्ण थे। ये उस टाइम की काफ़ी एडवांस सभ्यता थी, तो खेती करने के तरीके भी जो है इनकी काफ़ी अच्छे थे, जिनके कारण जो है खेतों में बहुत अधिक पैदावार होती थी। काफ़ी अच्छे फले फूले थे, मतलब काफ़ी विकसित लोग थे, काफ़ी सभ्य लोग थे। माया सभ्यता काल में जो है वास्तुकला, गणित एवं खगोल विज्ञान आदि के क्षेत्र में जो है पर्याप्त प्रगति हुई। तो यहाँ पर ये लोग जो थे वास्तुकला पर ज़्यादा जोर देते थे। वास्तुकला में कौन कौन सी चीजें आती हैं, बिल्डिंगें हो गई, इमारतें वगैरह हो गई, मंदिर वगैरह हो गए, जो पुरानी चीजें रह गई हैं, है ना। वास्तुकला की हम बात करें, गणित की हम बात करें, खगोल विज्ञान की हम बात करें, स्पेस वगैरह के बारे में, ठीक है। और ये जो खगोल विज्ञान में ये सारी चीज़ें आती है ना, ये जो कुंडली वगैरह जो निकाली जाती है तुम लोगों की, तो ये सब जो खगोल विज्ञान का ही हिस्सा हो जाती हैं। एस्ट्रोलॉजी ये सब बोलते हैं ना, एस्ट्रोलॉजी, अंतरिक्ष नहीं, सॉरी, हाँ एस्ट्रोलॉजी, हाँ सही है, सही है। आदि के क्षेत्र में जो है पर्याप्त प्रगति हुई। माया लोगों के पास जो है अपनी एक चित्रात्मक लिपि थी, इनकी खुद की लिपि थी। सोच के देखो, इनकी खुद की जो है चित्रात्मक लिपि थी, चित्र बनाकर जो है ये लिखते थे। लिपि क्या होती है, इससे आप लिखते हो, जैसे हमारी देवनागरी लिपि है। इस लिपि को जो है अभी तक जो है पूर्ण रूप से पढ़ा नहीं जा सकता है। मतलब इसका मतलब क्या है, क्या लिखा हुआ है। अब ऐसे बहुत सारी लिपियां हैं, जैसे हम बात करें हमारे जो मोहनजोदड़ो की सभ्यता की बात करें, हड़प्पा सभ्यता की बात करें, इसमें जो लिपि लिखी मिली है, इसमें जो लेख मिले हैं, उसको अभी तक डिकोड नहीं कर पाए हैं लोग, मतलब क्या है उसका नहीं बता पाए हैं, ठीक है। तो ऐसी माया सभ्यता में जो चित्रात्मक तरीके की जो लिपि मिली है, इनकी खुद की जो लिपि थी, उसमें कुछ जो चीज़ें हैं वो अभी तक जो है डिकोड नहीं करी जा सकती हैं, उनका जो है मतलब अभी तक किसी को पता नहीं है कि लिखा क्या है। बेटा रोज ही तो पढ़ाता हूँ मैं, अब तो डेली क्लास होती है भाई, क्या बात कर रहे हो तुम, डेली जो है क्लास होती है अब तो बेटा, ठीक है।
लेकिन इस लिपि को जो अभी तक जो है पूर्ण रूप से पढ़ा नहीं जा सका है, ठीक है। अब देखो, अब बात कर लेते हैं, अब हमने बात कर ली किसकी, देखो एज़टेक के बारे में बात कर ली हमने, हमने जो है माया के लोगों के बारे में बात कर ली। अब हम बात कर लेते हैं किसके बारे में, अब हम बात कर लेते हैं पेरू के इक्का लोग। पेरू, पेरू की बात की थी ना, तो पेरू जगह का नाम है, कहाँ पर, ये भी अमेरिका में ही है। इनके जो, इनका जो इक्का समुदाय था, कौन सा समुदाय, इक्का समुदाय, इसके बारे में जो है बात कर लेते हैं। ये अमेरिका में ही फूली संस्कृतियां थी जिन्हें जो है नष्ट कर दिया गया। अभी हम उसके बारे में ही बात करेंगे कि अमेरिका ने कैसे जो है इन समुदायों को नष्ट किया, इनके बारे में भी जो है हम बात करेंगे। तो देखो, दक्षिण अमेरिका जो है देशों की संस्कृतियों में सबसे विशाल जो है पेरू की कुवेचु, कुवेचुआ, किसकी बात हो रही है, कुवेचुआ और इक्का लोगों की संस्कृति थी। पेरू की हम बात करें, यहाँ पे दो संस्कृतियां फैली, एक तो क्वेचा थी जो सबसे शक्तिशाली थी, विशाल थी, एक तो भाई कुवेचा था, कुवेचुआ, और दूसरा था भाई इक्का, ठीक है। इक्का साम्राज्य जो है अत्यंत केंद्रीकृत था, बहुत ही ज्यादा सेंट्रलाइज था यहाँ पर, है ना। राजा में ही जो है संपूर्ण शक्ति निहित थी, मतलब एक पूरा मान चलो ये पूरा क्या है, ये पूरा जो है इक्का का साम्राज्य है, और जो राजा जो है पूरी शक्ति जो है राज की वो किसके हाथ में है, वो राजा के हाथ में ही है, केंद्रित है। राजा के हाथ में ही जो है संपूर्ण शक्तियां हुआ करती थी। इक्का साम्राज्य जो है इक्वेडोर से चिली तक जो है तीन हजार मील में फैला हुआ था। तो सोच के देखो, बहुत बड़ा साम्राज्य था बेटा ये, इक्का के साम्राज्य की बात हो रही है, बहुत बड़ा छोटा साम्राज्य नहीं था। कहां से कहां तक की बात हो रही है, तो देखो इक्वेडोर से चिली तक तीन हजार मील तक जो है फैला हुआ था। इक्का लोग जो है उच्च कोटि के जो भवन निर्माण निर्माण निर्मात निर्माता थे, मतलब बहुत बड़े बड़े भवन, भवन का मतलब क्या, बिल्डिंगें जो होती हैं, घर होते हैं, बड़े बड़े इमारतें जो होती हैं, उनको बनाने में जो है ये काफी कुशल थे, है ना। उन्होंने पहाड़ों के बीच जो है इक्वाडोर से चिली तक जो है अनेक सड़कें बनाई। चिली के चिली को इक्वाडोर से जोड़ने के लिए इन्होंने कई सड़कें बनाई। इसके किले जो है हाँ, शिला पट्टियों को इतनी बारीकी से तराश कर बनाए गए हैं कि उन्हें जो है जोड़ने के लिए गारे जैसी सामग्री की जो है आवश्यकता नहीं होती थी। मतलब गारे मतलब जैसे आज के टाइम पर सीमेंट इस्तेमाल होता है ना, है ना, जैसे आज के टाइम वैसे उस टाइम पर गारा एक आप बोल सकते हो मिट्टी का ही होता होगा, मिट्टी का के कोई भी आप बोल सकते हो खनिज होता होगा, ठीक है ना। तो उस सामग्री की आवश्यकता नहीं पड़ी। तो उसकी जो शिला पट्टियाँ थी बड़ी बड़ी, है ना, तो इन्हें देखो पहाड़ों को काट कर जो है बनाया गया। और इसके जो किले हैं, किले की हम बात कर लें तो उनकी जो शिला पट्टियाँ हैं बड़े बड़े जो पत्थर हैं, उनको बहुत ही बारीकी से तराशा गया है कि उन्हें भाई उन्हें मतलब उन्हें जो है फिट करवाने के लिए, जोड़ने के लिए जो है किसी जो है गारे जैसी चीज़ की जो है जरूरत नहीं पड़ी, किसी जोड़ने जैसे सामान की जो है जरूरत नहीं पड़ी। तो ये मतलब इनकी कला जो थी, वास्तुकला जो थी, वो भी उस टाइम पर बहुत ही उच्च स्तर की थी, ठीक है। राजमिस्त्री जो है शिलाखंडों को सुंदर रूप देने के लिए जो है शिल्प पद्धति, जिसे हम क्या बोलते हैं फ्लैकिंग का जो प्रयोग करते थे, जो प्रभावशाली होने के साथ साथ जो है सरल भी होती थी।
और ज़्यादा जो है जैसे शिलाखंड जो है बड़े बड़े जो आ, कोई भी स्ट्रक्चर बना रहे हैं, अगर कोई भी महल बना रहे हैं, कोई भी अगर किला बना रहे हैं, तो वहाँ पर उसे एक सुंदर रूप देने के लिए जो है एक अलग ही जो डिज़ाइन होती है है ना, शल्क पद्धति से बोलते हैं, उसका जो इस्तेमाल करते थे, जो प्रभावशाली होने के साथ साथ सरल भी थी। इक्का जो है सभ्यता का आधार जो है कृषि था। उसकी, उनकी जो है अपनी भूमि जो है उपजाऊ ना होने के कारण पहाड़ी इलाकों में उन्होंने जो है सीढ़ीदार खेती बनाई। सीढ़ीदार खेती, सुनो, सीढ़ीदार खेती कैसी होती है? सुनो, ऐसे ही होती है, जैसे मान लीजिए पहाड़ है पूरा, ये पूरा पहाड़ है, तो यहाँ पे क्या होता है, सीढ़ीदार खेती ऐसे होती है ये, है ना। तो पानी रुकने के लिए जो है सीढ़ियाँ बना दी जाती हैं और उन सीढ़ियों पर जो है, इन सीढ़ियों पर ही जो है खेती की जाती है। तो ये लोग सीढ़ीदार खेती करते थे, ये बहुत जगह पर की जाती है। आज के टाइम पर आप अगर पहाड़ी इलाकों में जाओगे तो वहां पर भी इस प्रकार की ये खेती की जाती है, है ना। जल निकासी तथा सिंचाई की प्रणालियों का भी विकास किया गया। उनकी जो है बुनाई और मिट्टी के बर्तन बनाने की कला उच्च कोटि थी। बच्चे मतलब यहाँ पर जो है वो बुनाई का काम, कपड़े बुनने का काम अच्छे से करते थे, मिट्टी के बर्तन अच्छे से बनाते थे वो लोग, ठीक है, ये सारी चीजें बनाते थे। उन्होंने जो है लेखन की किसी प्रणाली का विकास नहीं किया। मतलब जैसे हम बात करें, जैसे माया सभ्यता की जो है यहाँ पर इनकी अलग ही जो है यहाँ पर इनकी चित्रात्मक लिपि मिलती है, वैसे ही इनकी कोई लिपि नहीं मिलती, है ना। तो इनकी अगर लेखात्मक लिपि की हम बात करें, कोई लिखने की प्रणाली की हम बात करें, वैसा जो है हमें कुछ भी देखने को नहीं मिलता है। किंतु जो है उनके पास हिसाब लगाने के लिए एक प्रणाली थी, इसे जो है क्यूपू कहते थे, मतलब कैलकुलेशन करने की, है ना। अर्थात डोरियों पर जो है गांठें लगाकर गणितीय इकाइयों का जो है हिसाब लगाते थे बेसिकली, है ना। मतलब इनकी देखो, इनकी कोई वैसे लिपि नहीं मिलती हमें, लिखने की जो है कोई लिपि नहीं मिलती, लेकिन हाँ अगर हम बात करें कैलकुलेशन करने की, गणना करने की या फिर हिसाब लगाने की, तो उसको हम क्या बोलते हैं, उस सिस्टम को, उस प्रणाली को हम नाम देते हैं क्यूपू, है ना। क्या नाम देते हैं? क्यूवीपू, क्यूवीपू नाम देते हैं। और इसमें होता क्या था, इसमें जो है डोरियों पर गांठ लगा लगा के जो है गणित, गणित का जो है हिसाब लगाया जाता था, गणितीय इकाइयों का जो है हिसाब लगाया जाता था। तो ये सभ्यता किसके बारे में, ये सारी जो चीजें ये पेरू, पेरू की जो इक्का सभ्यता, इक्का जो सभ्यता है इसके बारे में, ठीक है। पेरू की हम बात करें, यहाँ पे दो सभ्यताएं हुई, ठीक है। एक तो भाई यहाँ पर <clears throat> क्वेचा, क्वेचुआ की बात करूं मैं, क्वेचुआ और इक्का, ये दोनों सभ्यताएं मेन सभ्यता थी पेरू की। और तीन हजार मील से ज्यादा के इलाके में जो है ये सभ्यताएं फैली हुई थी, ठीक है ना। और इससे पहले हमने माया सभ्यता के बारे में बात की, माया सभ्यता भी उस टाइम पे काफी फैली फुली थी। उससे पहले जो है मैंने एज़टेक जन सभ्यताओं के बारे में जो है बात की, ठीक है। यूरोप वासियों की खोज के बारे में बात करेंगे, इन्होंने कौन कौन सी खोजें की, है ना, इन्होंने कौन कौन सी जो है खोजें की उसके बारे में बात करेंगे। और सबसे पहले हम बात करेंगे किसके बारे में, क्रिस्टोफर कोलंबस के बारे में। क्रिस्टोफर कोलंबस की हम बात करें तो ये बहुत बड़े खोज करता थे, ये भारत को खोजने निकले थे। क्रिस्टोफर कोलंबस की हम बात करें, ये भारत को खोजने निकले थे, लेकिन गलती से जो है इन्होंने अमेरिकी महाद्वीपों को जो है, अमेरिकी जो द्वीप समूह है उन्हें खोज लिया था। उसकी यह कहानी की हम बात करेंगे। स्पेन के थे, स्पेन बहुत आगे था। स्पेन और पुर्तगाल जो थे ये यात्रा के मामले में बहुत आगे थे। जैसे आप देखोगे, जैसे हमारे भारत की भी खोज किसने की, वास्को डिगामा ने की। तो वास्को डिगामा भी कहाँ का नागरिक था, पुर्तगाल का नागरिक था वो, है ना। तो स्पेन में और पुर्तगाल में ऐसी कई सारी जो है खोजें हुई हैं, इसकी हम जो है बात कर रहे थे। तो इसी के बारे में थोड़ी सी हम चर्चा कर लेते हैं। तो देखो पंद्रहवीं शताब्दी में जो है खोज यात्राओं में, एक मिनट एक मिनट थोड़ा सा पेन ले लेता हूं मैं। हम्म।
चलिए, तो पंद्रहवीं शताब्दी में जो है खोज यात्राओं में आइबेरियाई प्रायद्वीप अर्थात स्पेन और पुर्तगाल। अच्छा, अगर हम बात करें स्पेन को और पुर्तगाल को, ये कहां पर आते हैं दोनों? तो ये यूरोप में ही है। कहां पर है? तो ये यूरोप में ही है। ये दोनों क्या बोले जाते हैं? प्रायद्वीप बोले जाते हैं। प्रायद्वीप को हम क्या बोलते हैं? इन्हें क्या बोला जाता है? इन्हें जो आइबेरियाई प्रायद्वीप बोला जाता है। अरेबियाई प्रायद्वीप मतलब प्रायद्वीप का मतलब क्या होता है? प्रायद्वीप एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है जो तीन तरफ से, तीन तरफ से जो है पानी से घिरा होता है। पेनिनसुला बोलते हैं इसे बेसिकली, इंग्लिश में क्या बोलते हैं? पेनिनसुला। तो ये आइरेबे, आइरेबियाई, आइबेरियाई, सॉरी आइरेबियाई ना, आइबेरियाई है ना, तो आइबेरियाई प्रायद्वीप बोलते हैं इसे। किसको बोलते हैं आइबेरियाई प्रायद्वीप? तो स्पेन और पुर्तगाल को। ठीक है, चलिए, तो माना जाता है कि पहले भी जो है चीनी, हाँ इससे हम पहले बात करें तो इससे पहले जो चीनी यात्री थे, अरबी यात्री थे, भारतीय यात्री थे, इन्होंने प्रशांत द्वीप समूह के नाविक अपने जो है समुद्र जलयानों में बैठकर जो है बड़े बड़े महासागरों के आर पार जा चुके थे। अब हम इनकी हम बात करें तो ऐसा नहीं था कि इन लोगों ने नई नई यात्राएं करनी शुरू की थी। जो आई आइबेरियाई के जो लोग थे बेसिकली, है ना, स्पेन के, पुर्तगाल के, इससे पहले भी चीनी यात्री, भारतीय यात्री, अरबी यात्री भी जो है यहाँ पर बड़े बड़े महासागरों को पार कर चुके थे। ऐसा नहीं था कोई नया कारमान, कार, कारनामा था, लेकिन उन्होंने कोई नई जगह को नहीं खोजा था। ठीक है, तो स्पेन की अगर हम बात करूं, पुर्तगाल की हम बात करूं, तो स्पेन और पुर्तगाल के शासन शासक आर्थिक, धार्मिक और राजनीतिक कारणों से समुद्री यात्राओं के लिए जो प्रेरित हुए। अब यहां पर होता है ना, हर चीज के पीछे कोई ना कोई मोटिवेशन होता है। आप कोई काम करते हो उसके पीछे कोई ना कोई लॉजिक होता है कि आप ये काम क्यों कर रहे हो, आप ये काम क्यों कर रहे हो, उसके पीछे कोई लॉजिक होता है। तो इनके हम लॉजिक की बात करें तो इनका लॉजिक क्या था कि नई नई जगहों को क्यों ढूंढना चाहते थे, तो उसके कई सारे लॉजिक थे। उसमें पहला था आर्थिक, भैया पैसा चाहिए था, इनके पास ज्यादा संसाधन नहीं थे, ज्यादा खनिज नहीं थे इनके पास, इन्हें खनिज चाहिए था, पैसा चाहिए था इन्हें। धार्मिक, अब धार्मिक का कारण क्या हो सकता है, तो आपको पता होना चाहिए स्पेन और पुर्तगाल की हम बात करें और बाकी के यूरोप की भी बात करें तो यहाँ पे ईसाई धर्म जो था अच्छा खासा फैला फूला, फला फूला अच्छा खासा, है ना। अब ये अपने धर्म को जो है दूसरे महाद्वीपों पर, दूसरे प्रायद्वीपों पर जो है फैलाना चाहते थे, बताना चाहते थे अपने धर्म के बारे में, और राजनीतिक कब्जा भी करना चाहते थे। राजनीतिक मतलब वहां पर अपना कब्जा भी जमाना चाहते थे, कंट्रोल जमाना चाहते थे, है ना। तो ये सारे कारण थे इनकी यात्रा करने के, है ना। ये देश जो है सोने, चांदी और मसालों की खोज में जो है नए नए प्रदेशों में जाने की जाने की जो है योजना बनाते थे। इनका जो मेन उद्देश्य होता था वो क्या होता था कि कहीं जाके जो है सोना मिल जाए, चांदी मिल जाए, मसाले, मसालों की हम बात करें तो हमारे जो मसाले थे केरला में, साउथ की तरफ चले जाओ काफी अच्छे खासे मसाले होते हैं, इंडोनेशिया चले जाओ वहां पे मसाले बहुत अच्छे खासे होते हैं। तो मसाले की खोज की हम बात करें, सोने चांदी, ये सब इन्हें चाहिए होता था। चौदह सौ तिरपन ईस्वी में जो है तुर्कों द्वारा कुस्तुनतुनिया की विजय के पश्चात जो है यूरोपियों के लिए जो है विदेशों से व्यापार करना और भी ज्यादा कठिन हो गया। अब यहाँ पे समस्या क्या आई? समस्या ये आई कि देखो आपने दसवीं क्लास में एक चैप्टर पढ़ा है भूमंडलीकृत विश्व का बनना, है ना। उसमें मैंने बात की थी कि पहले एक मार्ग हुआ करता था, इसको हम सिल्क रूट बोलते थे, ठीक है। सिल्क रूट की हम बात करें, सिल्क रूट समझ में आया? तो सिल्क रूट की हम बात करें तो सिल्क रूट एक ऐसा रूट था, एक ऐसा रास्ता था जो चाइना को अफ्रीका और यूरोप से जोड़ता था। और ये दो तरीके के होते थे, एक समुद्र से आता था और एक थल से, ज़मीन के रास्ते से। लेकिन दिक्कत ये हुई कि कुस्तुनतुनिया एक जगह है बेसिकली कुस्तुनतुनिया कुस्तुनतुनिया नाम की जगह थी बेसिकली, जो बेसिकली यूरोप को एशिया से जोड़ती थी, यूरोप को ये जो सेंट्रल एशिया इससे जोड़ने का काम करती थी, यहाँ से अच्छा खासा व्यापार होता था। इस पर जो है टर्क्स जो थे, टर्क, टर्क्स का जो है रूल हो गया। जब टर्क्स का रूल हो गया तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो है यूरोप से आने वाला जो भी व्यापार था उस पर लगभग लगभग जो है बैन लगा दिया। बैन मतलब कि यहाँ पर होता क्या था, बिचौलिए का काम करते थे लोग, है ना। कोई भी जैसे भारत से, जैसे मान चलो ये ये भारत है, है ना, भारत से कोई चीज जा रही है तो पहले यहाँ पर जाएगी, इसमें जो है इनका जो कमीशन होगा वो अलग होगा, प्लस फिर वो जो है यूरोप में जाएगी, और उसे बहुत ज्यादा दस गुना बीस गुना जो है ज्यादा ज्यादा दाम पर बेचा करते थे। तो दिक्कत यह आई यहाँ पर इन्हें जो है यूरोपीय जो वासी थे, इन्हें जो है व्यापार करने में बड़ी दिक्कत आई। और उस टाइम पर चाइना और भारत जो है व्यापार के मुख्य केंद्र हुआ करते थे, तो इनसे जो है व्यापारिक रिश्ते नहीं तोड़ सकते थे, क्योंकि इससे जो है यूरोप का ही लॉस होता है ना। और दिक्कत यह थी कि भैया यहाँ पर कुस्तुनतुनिया पर जो टर्क्स का रूल था, अब ये बहुत महँगी चीजें बेचा करते थे, बीच में बिचौलिए का काम करते थे, और कोई भी कोशिश करता था इनके इलाके में जाने का तो उसे मार दिया करते थे। ठीक है, बाहरी दुनिया के लोगों को जो है ईसाई बनाने की संभावना ने भी जो है यूरोप के धर्म धर्म परायण ईसाइयों को इन समुद्री यात्राओं के लिए प्रेरित किया। दूसरा कारण मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दिया है कि जो ईसाई धर्म का जो है प्रचार करना चाहते थे लोग, ईसाई धर्म को दुनिया के कोने कोने में फैलाना चाहते थे, इस वजह से भी जो है ये लोग यात्रा करने के लिए इन्हें मोटिवेशन मिला, इन्हें प्रोत्साहन मिला। ठीक है, तो ये सारी कुछ कारण थे। देखो हर चीज के पीछे कोई कारण होता है, अगर कोई बाहरी लोग आपके देश में आए हैं तो उसके पीछे कारण है। ठीक है, हर चीज कोई ना कोई मतलब के लिए होती है, ऐसा नहीं है कोई भी चीज बिना किसी रीजन के होती है। Everything happens for a reason. Clear हुआ? चलिए आगे बात करते हैं। अब बात कर लेते हैं पुर्तगाल के बारे में। देखो पुर्तगाल के जो है राजकुमार हेनरी, हेनरी नाम था, है ना, हेनरी जो नाविक के नाम से जाने जाते थे, हेनरी द एक्सप्लोरर ऐसा बोलते थे उन्हें। इन्होंने पश्चिम अफ्रीका की तटीय यात्रा आयोजित की और 1450 ईस्वी से जो है सी, सीयूटा पर जो है आक्रमण कर दिया। अब इन्होंने अपनी यात्रा शुरू की और ये कहां पहुँच गए भाई? पहुँच गए दक्षिण अफ्रीका। कहां पहुँच गए ये? ये पहुँच गए दक्ष सॉरी दक्षिण अफ्रीका नहीं, पश्चिम अफ्रीका। अफ्रीका का जो पश्चिमी हिस्सा, यानी कि जैसे आप देखोगे ना ये ऐसा करके कुछ अफ्रीका बना हुआ है, तो उसका जो पश्चिमी हिस्सा मतलब ये वाला जो हिस्सा है, है ना, इधर जो है एक जगह का नाम है सीयूटा। सीयूटा पर जो इन्होंने आक्रमण कर लिया, उसको जीत भी लिया। बाद में कई और अभियानों ने के पश्चात जो है पुर्तगालियों ने अफ्रीका के बोजाडोर अंतरीप में जो अपना व्यापारिक केंद्र स्थापित कर लिया था और अफ्रीकियों को जो है बड़ी संख्या में गुलाम बना लिया। और जो बहुत सारे जो अफ्रीकी थे, है ना, इन्हें गुलाम भी बना लिया। काफी सारे जो अफ्रीकी थे ब्लैक्स भी हुआ करते थे। फिर यहाँ पे ही आप शुरू होगा काले गोरों में फर्क जो है, है ना, रेसिज्म जो है बेसिकली, है ना, आपकी चमड़ी का रंग कैसा है उसके आधार पर यहाँ पर रेसिज्म भी शुरू होगा। तो अफ्रीका के बहुत सारे जो लोग थे जो कि बहुत संपन्न हुआ करते थे, क्योंकि अफ्रीका में प्रचुर मात्रा में जो है संसाधन थे, है ना, तो उनको गुलाम बना के जो है ये उनके संसाधनों को उन्होंने लेना शुरू कर दिया। स्पेन की बात करें तो स्पेन में जो आर्थिक कारणों ने लोगों को महासागरी शूरवीर बनने की जो प्रोत्साहन, महा, महासागरी शूरवीर मतलब मतलब बड़ी बड़ी खोजें करने के लिए जो प्रोत्साहन दिया, किस किन चीज ने भाई? आर्थिक रूप से, क्योंकि स्पेन जो था वो आर्थिक रूप से थोड़ा सा कमजोर था। अब जब आर्थिक रूप से आप कमजोर होते हो, जैसे आपके पास कुछ नहीं है तो सामने वाले के घर में चोरी करोगे आप, चोर क्यों चोरी करता? चोर के पास अगर पैसा होता भरपूर मात्रा में तो वो चोरी क्यों करता? ठीक है, तो यहाँ पर वही कारण था, इनके पास आर्थिक रूप से जो है थोड़ी सी तंगी ज्यादा थी। जैसे हम बात करें कैपिटुल कैपिटुलेसियोन, है ना, कैपिटुलेसियोन, कैपिटल कैपिटुलेसियोन नामक जो है इकरारनामों के अंतर्गत स्पेन का जो है शासक नए विजित प्रदेशों पर अपनी प्रभु प्रभु सत्ता जो है स्थापित करना चाहता था। किसकी बात हो रही है यहाँ पर? अच्छा, यहाँ पे एक वर्ड का यूज हुआ है कैपिटुलेसियोन। कैपिटुलेसियोन, कैपिटुलेसियोन की हम बात करूं, ये है क्या बेसिकली? ये एक तरह का एग्रीमेंट था, इकरारनामा। इकरारनामा का क्या बोलते हैं? उर्दू का शब्द है बेसिकली। इकरारनामा क्या होता है? काइंड ऑफ ये एक एग्रीमेंट होता है। एग्रीमेंट मतलब एक जो होता है किसी चीज का हम प्रण ले रहे हैं, है ना, किसी चीज का हम प्रण ले रहे हैं कि हम क्या करेंगे, हम जो है नए नए जगहों की खोज करेंगे। ठीक है, तो यहां पर स्पेन जो था, स्पेन भी जो है यहां पर दूसरे देशों में जाके जो है अपना विजय का झंडा स्थापित करना चाहता था। तो यही सीन था बस, ठीक है, याद रखना। अब बात कर लेते हैं अटलांटिक पारगमन। पारगमन का मतलब क्या होता है? पारगमन का मतलब क्या होता है? पारागमन का मतलब होता है एक जगह से दूसरे स्थान पर जाना। ठीक है, पारागमन का मतलब क्या होता है? एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना। ठीक है, तो यहां पर हम बात कर रहे हैं किसकी? क्रिस्टोफर कोलंबस की बात कर रहे हैं। अब यहाँ पे थोड़ा सा इनकी बात होगी, इनकी जर्नी की बात होगी, उन्होंने क्या किया, कैसे कैसे किया। तो देखो, क्रिस्टोफर कोलंबस जो है, यहाँ पे इनका डेट लिखा हुआ है चौदह सौ इक्यावन से पंद्रह सौ छह, है ना। एक स्वयं शिक्षित व्यक्ति था, लेकिन उसमें जो है साहसिक कार्य करने और नाम कमाने की जो है उत्कृष्ट इच्छा थी। ये कुछ बड़ा करना चाहता था अपनी लाइफ में। होता है ना, आपके अंदर कुछ जुनून होता है, कुछ बड़ा करना है, एक आम आदमी की तरह नहीं मरना, तो ऐसा ही कुछ था भाई। और ये काफी शिक्षित भी था, एजुकेट एजुकेटेड था ये। वह जो है कार्डिनल पियन डियली द्वारा जो है चौदह सौ दस ईस्वी में लिखित पुस्तक इमगो मुंडी से प्रेरित हुआ। अब इसने जो है एक लेखक था, इसका नाम था कार्डिनल पियन डियली। तो चौदह सौ दस में जो है यहाँ पर एक किताब लिखी गई थी खगोल शास्त्र और भूगोल के बारे में, जिसमें पूरा भूगोल के बारे में, खगोल शास्त्र के बारे में लिखा हुआ था। इस बुक को इसने पढ़ा और ये काफी प्रेरित हुआ, है ना। और इस बुक का नाम क्या था याद कर लेना, इमगो मुंडी। इमगो मुंडी जो है इस बुक का नाम था। स्पेन के प्राधिकारियों के सौजन्य ने जो है क्रिस्टोफर कोलंबस अपनी जो है समुद्री यात्रा खोज के अभियान पर जो है तीन अगस्त चौदह सौ बानवे को पालोस के पतंग से जहाज द्वारा रवाना हुआ। अब यहां पर यह कब रवाना हुआ? पुर्तगाल, ये स्पेन से कब रवाना हुआ? तो तीन अगस्त, डेट याद कर लेना, तीन अगस्त चौदह सौ बानवे को। तीन अगस्त चौदह सौ बानवे को जो है ये अपने बंदरगाह से जो है जहाज से रवाना हुआ। और ये किसकी खोज में निकला था? तो आपको जान के हैरानी होगी, ये भारत की खोज के लिए निकला था, भारत के नए रास्ते की खोज के लिए निकला था कि भारत का एक नया रास्ता मिल जाए, क्योंकि जो पुराना रास्ता था वहां पर टर्क जो थे वो आ चुके थे। ठीक है, बारह अक्टूबर चौदह सौ बानवे ईस्वी को जो है अपनी लंबी यात्रा के बाद जो है कोलंबस जिस तट पर पहुंचा उसे जो है भारत समझा गया, किंतु वह स्थान बहामा द्वीप समूह का गुआना हानि द्वीप था। अब सुनो यहां पर जब अब हुआ क्या, अगस्त में शुरू किया इसने, अगस्त सितंबर अक्टूबर, लगभग दो महीने बाद जो है ये चौदह सौ बानवे में, बारह अक्टूबर चौदह सौ बानवे में इसने लंबी यात्रा तय करके जो है ये एक तट पर पहुंचा। और जब ये तट पर पहुंचा इसने गलती से बोलने लगा ये भारत भारत। तभी तो वहां पे एक जगह है ना वेस्ट इंडीज, इंडीज, इंडीज क्यों बोला जाता है? इंडीज इंडिया से ही तो आया है, ठीक है, जब उसने पता लगा बाद में कि जब ये भारत नहीं है, ये कहीं और जगह आ गया है, अमेरिका आ गया है, तो उसने उस जगह को इंडीज नाम दे दिया। ठीक है, उसे जो है भारत समझा, किंतु जो है वह स्थान जो है बहामा द्वीप समूह था, लेकिन वो भारत नहीं था, उसे क्या बोला गया, बहामा, है ना। बहामा द्वीप समूह का जो बहामा क्या है बेसिकली जगह का नाम है जहां पर बहुत सारे बहुत सारे द्वीप समूह हैं, बहुत सारे जो है द्वीप समूह हैं। ठीक है, आसपास बहुत सारे द्वीप समूह है, उसे बहामा बोल दिया गया। और उसका एक नाम है, द्वीप का नाम है, इसका नाम है गुआनाहानी। गुआनाहानी द्वीप का नाम है, मतलब बहुत सारे द्वीप समूह है, उन्हें क्या बोला गया, उन्हें बहामा बोला गया। उसमें से एक द्वीप था, इसका नाम था गुआनाहानी। वहां पहुंचा। इस द्वीप समूह को जो है कोलंबस ने बहामा नाम इसलिए दिया था क्योंकि वह चारों ओर से छिछले समुद्र, जिसे जो है स्पेनिश भाषा में बाजा मार कहते हैं, उससे घिरा हुआ था, है ना। तो ये स्पेनिश भाषा का ही शब्द था, स्पेनिश भाषा का, है ना। इसे क्या बोलते थे हम, बाजा मार, बाजा मार। तो इसी शब्द से मतलब ये जो बेसिकली द्वीप था ना, वो चारों ओर से जो है समुद्र से घिरा हुआ था। तो इसको हम क्या बोलते हैं स्पेनिश की भाषा में, स्पेन की भाषा में बोलते हैं बाजा मार। तो उसका नाम बहामा रख दिया, है ना। अब इनकी बात करें हम, थोड़ा सा ये कट रहा है, रुको थोड़ा सा रुक जाओ। तो देखो गुआनाहानी में जो है इस बेड़े के नाविक का जो है, एक मिनट थोड़ा सा कहां पहुंच गए हम, हाँ इधर हुआ ना, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। गुआनाहानी में इस बेड़े के नाविकों का जो है अरावाक लोगों ने स्वागत किया। अब सुनो यहाँ पर बेचारे वो तो बहुत सीधे थे, है ना, जो वहां के लोग थे, बहामा के जो लोग थे, उस समूह के जो लोग थे, जैसे हम क्या बोलते थे, जैसे हम गुआनाहानी बोलते थे, मतलब बहुत सारा समूह है। उस द्वीप का नाम क्या है जहां पे ये उतरे थे, जहां पे इन्होंने अपना अपने शिप को पार्क किया था, है ना, तो उसको उसका नाम था गुआनाहानी। अब जब यहाँ पे पहुंचे तो वहां के लोगों ने बहुत ही अच्छा वेलकम किया इनका कि भैया मेहमान आए हुए हैं। उन्हें क्या पता था ये जो लोग हैं ये इन पे ही रूल करेंगे, उन्हें क्या पता था ये जो लोग हैं इन पे ही जो है रूल करने लगेंगे, इन पे ही जो है शासन करेंगे, ठीक है। तो इन लोगों ने जो है बहुत ही ज्यादा इनका भव्य स्वागत किया। आरावाक लोग जो है शांतप्रिय थे, मतलब इन लोगों का नाम क्या था, इन समूह का नाम क्या था, आरावाक। और ये जो लोग थे बहुत ही शांतप्रिय थे, बहुत ही अच्छे लोग थे। अतः उन्होंने जो है मित्रता का हाथ बढ़ाया। इन्होंने किसका हाथ बढ़ाया, दोस्ती का, कि हम दोस्ती करेंगे। इन्हें नहीं पता था कि ये किस लिए आए हैं, इनकी मेन जो मंशा है वो क्या है, सबको जो है धीरे धीरे पता लगेगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते कोलंबस ने जो है गुआनाहानी में स्पेन का झंडा स्थापित कर दिया था। अब सोच के देखो, गुआनाहानी में इसने क्या बोल दिया भाई, स्पेन, स्पेन सबसे पहले आया था यहाँ पर। उसने इस द्वीप का जो है नया नाम सैन सल्वाडोर रखा। इसने नाम बदल दिया उसका और नाम रखा इसने सैन सल्वाडोर, और अपने आप को जो वहां का वाइसरॉय घोषित कर दिया। सोच के देखो, वाइसरॉय क्या होता है, वाइसरॉय, वाइसरॉय एक बहुत बड़ी उपाधि होती है। जैसे हमारे भारत देश में हमारे प्रधानमंत्री जी हैं जो सरकार के सबसे बड़े हेड है, तो वैसे ही वाइसरॉय एक बहुत बड़ा हेड होता है, मतलब, है ना। तो उस जगह का गुआनाहानी का जो है उसने अपने आप को उसका पहले नाम चेंज कर दिया, नाम रख दिया सैन सल्वाडोर, और वहां का वाइसरॉय अपने आप को घोषित कर दिया। आगे चलकर तीन और यात्राएं आयोजित की गई, जिसमें कोलंबस ने बहामा और बहत्तर एंटिलीज द्वीप द्वीपों, अच्छा ये बहत्तर एंटिलीज द्वीप थे, आगे चलकर थोड़ा इन्हें बहत्तर जो एंटिलीज द्वीप बोला जाता था, इन्हें बहत्तर द्वीप थे साथ में, है ना, दक्षिण अमेरिका की जो है मुख्य भूमि और उसके जो है तटवर्ती इलाकों में जो अपना खोज कार्य पूरा किया। अलग से उसने तीन खोज, तीन यात्राएँ और की, उसमें जो है उसने एंटिलीज की हम बात करें, उसके बहत्तर जो, जो द्वीप समूह थे, है ना, दक्षिण अमेरिका का जो मुख्य भूमि थी उन इलाकों को जो है इसने घुमा फिरा। पर्वतवर्ती यात्राओं से यह पता चलता है कि इन स्पेन नाविकों ने इंडीज, भारत और उसके पूर्वी देश, मतलब इंडीज क्यों रखा गया था, देखो वेस्ट इंडीज का नाम इंडीज क्यों रखा गया था, तो ये भारत के पूर्व के जो देश है उनको इंडीज बोल दिया गया है ना, नहीं बल्कि एक नया महाद्वीप अमेरिका ही खोज निकाला था। अब यहाँ पे क्या हुआ बेसिकली, ये जो यात्री जो थे इन्हें बाद में पता चला कि ये भारत नहीं है, स्पेनी नाविक जो थे इन्होंने पता चला कि भारत नहीं है, ये तो अलग ही कुछ देश है। और ये देश कौन सा है जो आज के नाम पर अमेरिका के नाम से जाना जाता है, है ना। स्पेनी नाविकों ने इंडीज नहीं बल्कि एक नया महाद्वीप, इन्हें पहले लगा ना इंडिया इंडिया, तो इन्होंने इंडीज बोल दिया उसे, इंडीज, तभी तो बोलते हैं ना वेस्ट इंडीज, भारत के वेस्ट में, ठीक है। कोलंबस द्वारा खोजे गए दो महाद्वीप उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका का नामकरण, ठीक है, फ्लोरेंस के भूगोलवेत्ता अमेरिगो वेस्पुस्की के नाम पर किया गया, जिसने उन्हें जो है नई दुनिया के नाम से संबोधित किया जाता है। अब सुनो आज के टाइम, अब आज जो है प्रश्न मत पूछना कि अमेरिका कैसे बुलाते हैं, अमेरिका क्यों बुलाते हैं, तो कोलंबस ने खोज की इन महाद्वीपों की, उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका की खोज कर ली थी उसने, उत्तरी और अमेरिकी उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका की खोज इसने कर ली थी, नए एक द्वीप की खोज की थी इसने। इसका नामकरण किसके द्वारा किया गया, तो ये एक फ्लोरेंस, नामकरण जो है फ्लोरेंस के भूगोल वक्ता, फ्लोरेंस एक जगह का नाम है, इटली में है, फ्लोरेंस क्या एक जगह का नाम है, कहां पर है, इटली में है। इसका एक बहुत ही बड़ा भूगोल वक्ता था, बहुत बड़ा जियोलॉजिस्ट था, जिसका नाम था अमेरिगो वेस्पुस्की, वेरिगो वेस्पुस्सी नाम था इसका। याद करो अमेर, अमेरिको, अमेरिको मतलब अमेरिका से आया है, है ना, तो ये शब्द जो अमेरिका कहां से आया है, इधर से आया है, अमेरिगो वेस्पुस्सी नाम था, इसके ही नाम पर जो है अमेरिका का नाम पड़ा। क्लियर हुआ? तो I hope आपको इतनी जो चीजें हैं वो बहुत अच्छे से जो है क्लियर हो गई होंगी। क्लियर हुआ ना? चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखो अमेरिका में जो है स्पेनी साम्राज्य का जो है विस्तार बारूद और घोड़े के प्रयोग पर आधारित सैन्य शक्ति के आधार पर हुआ। अब सुनो यहाँ पर जो यहाँ पर स्पेनी साम्राज्य था, है ना, अब इन्हें क्या करना था, इन्हें जो अमेरिका पर अपना कब्जा जमाना था। अब कब्जा जमाने के लिए भैया इन्होंने किसका सहारा लिया, जो इन्होंने हथियार का, इन्होंने वायलेंस का सहारा लिया। तो यहाँ पर जो बारूद थे, घोड़े, इन सब का जो प्रयोग किया गया, सैन्य शक्ति का जो है प्रयोग किया गया। सोना प्राप्ति के लालच में स्पेनी लोगों ने अमेरिका में बस्तियां बसाकर स्थानीय लोगों पर जो अत्याचार किए, इन्होंने बहुत सताया बेचारे, है ना। ये जब आए थे काफी ताकतवर थे। अमेरिका की हम बात करें, अमेरिका उस टाइम पर, अमेरिका पे कुछ भी नहीं था, अमेरिका बहुत ज्यादा पिछड़ा हुआ था उस टाइम पर। मैंने बताया ना, अमेरिका में अलग अलग जनजातियां रहा करती थी। अमेरिका पहले कोई विकसित नहीं था, अमेरिका के बारे में आज तक किसी को कुछ पता ही नहीं है ज्यादा पुरानी चीज, ठीक है। वहां पे जनजातियां रहा करती थी। तो जब ये स्पेनी लोग आए तो उन्होंने सोने चांदी, क्योंकि अमेरिका में बहुत सारे सोना था, बहुत सारा सोना था, सोना बहुत ज्यादा था, सोना चांदी बहुत ज्यादा था, इसका ही तो लालच था इन लोगों को, तो इन्होंने वहां के लोकल को लोगों को बहुत ज्यादा सताया। इसी दौरान जो है वहां चेचक की महामारी फैल गई। अब ये चीज आपने क्लास टेंथ में भी पढ़ी है, भूमंडीकृत विश्व का बनना। अब चेचक की बीमारी फैलाई गई थी क्योंकि उस चेचक की बीमारी से लड़ने के लिए रोग प्रतिरोधक क्षमता नहीं थी अमेरिका के, अमेरिकी लोगों के पास, क्योंकि वो भारी दुनिया से अछूते थे और यूरोपियों को ये बीमारी कुछ कर नहीं सकती थी, क्योंकि उन्हें पहले से ही बीमारी हो रखी थी, जिसके लिए जो उन्हें अंदर से रोग प्रतिरोधक क्षमता थी उनके पास, तो उन्हें कुछ नहीं हुआ। बाकी यहाँ पे 40 से 50 परसेंट जो मूल निवासी होते हैं अमेरिका के, वो मर जाते हैं। ठीक है, तो स्थानीय लोग जो है मानते थे कि यह बीमारी जो है स्पेनियों द्वारा चलाई जाने वाली अदृश्य गोलियाँ हैं, है ना। इन्हें क्या बोला जाता था? इन्हें अदृश्य गोलियाँ बोला जाता था भाई, कुछ करना ही नहीं पड़ा। आधी शताब्दी के भीतर ही जो है स्पेन वासियों ने 40 डिग्री उत्तरी अक्षांश, मतलब यहाँ पर अक्षांश, यहाँ पर लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड की बात हो रही है, और 40 डिग्री जो है दक्षिणी अक्षांश तक के क्षेत्र को जो है खोज खोज कर अपना बिना किसी चुनौती के उस पर जो अपना अधिकार कर लिया है ना। और सबसे बड़ी भूमिका किसने निभाई? ये छोटी चेचक ने। स्पेन के दो योद्धाओं जिनके नाम थे हरमन कॉर्टेस, है ना, और दूसरा था फ्रांसिस्को पिजारो, इन दोनों ने जो है बड़े बड़े युद्ध लड़े। इन दोनों योद्धाओं ने, याद रखना इनका नाम, हरमन कॉर्टेस और फ्रांसिस्को पिजारो ने दो बड़े साम्राज्यों को जो है विजित कर स्पेन के नियंत्रण में जो है ला दिया। ठीक है, तो ये सारी कहानी बेसिकली किसकी थी भाई? ये सारी कहानी किसकी थी भाई? स्पेन की हम कहानी पढ़ रहे हैं। स्पेन ने कैसे जो है अमेरिका पर जो है कब्जा किया, उसकी जो हम कहानी पढ़ रहे हैं बेसिकली, है ना। तो याद आ गया ना आपको, इतना इतनी चीजें तो जो है आपको क्लियर हो गई होंगी। याद रखना इनका नाम एमिरोगो एमिरिगो वेस्पुसी, है ना। इनका नाम, ये फ्लोरेंस के थे, इटली के थे बेसिकली, ये बहुत बड़े भूगोल वक्ता थे, इनके नाम पर जो अमेरिका का नाम रखा। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। नहीं नहीं आज इतना ही रखते हैं, ठीक है। जो नया, हाँ अगली क्लास में क्या करेंगे, अगली क्लास में जो एक नया टॉपिक पढ़ेंगे, इसका नाम है कॉर्टेस और एजटेक लोग, इनके हम बारे में थोड़ी सी बात करेंगे। कॉर्टेस के बारे में और एजटेक पीपल के बारे में, लोगों के बारे में। एजटेक जो समूह था और कॉर्टेज का जो समूह जो था, ये जनजातियां थी, अमेरिका में रहने वाली जनजातियां थी, इन्हीं के बारे में जो हम बात करेंगे, है ना। चलिए आगे बात करते हैं हम। देखो हरमन कॉर्टेस की हम बात करें, हरमन कॉर्टेस और उसके सैनिकों को जो है, जिन्हें कॉक्विस्टोडोर कहा जाता था, मैक्सिको को जो है जीतने में दो वर्ष का समय लगा। ठीक है, तो जैसा हम हरमन कॉर्टेस की बात करें, नागरिक था भाई, है ना, और इसके जो सैनिक थे, इसको क्या बोला जाता था, इसको जो है कॉक्विस्टोडोर बोला जाता था, इसे कॉक्विस्टोडोर, है ना। इनके सैनिकों को बोला जाता था। कम से कम मैक्सिको की हम बात करें, मैक्सिको कहाँ है? अगर आप देखोगे थोड़ा सा उत्तरी अमेरिका में, तो उत्तरी अमेरिका के दक्षिणी साइड आओगे, नीचे की साइड, है ना। ये अमेरिका जो है इसके दक्षिणी साइड का जो हिस्सा है, है ना, दक्षिणी साइड का, इसको हम मैक्सिको बोल देते हैं आज का, मैक्सिको, है ना। तो मैक्सिको जीतने में लगभग जो है दो साल का समय लग गया, दो साल का वक्त जो है मैक्सिको को जीतने में लगा। किसने जीता भाई? तो यहाँ पर हरमन कॉर्टेस की बात हो रही है। कहाँ का था ये? ये स्पेन का था भाई।
ठीक है, 1519 में जो है कॉर्टेस सबसे पहला जो है क्यूबा से मैक्सिको आया। क्यूबा से कहां से आए थे? क्यूबा से आया था मैक्सिको, जहां उसने जो है टोटानेक समुदाय से मित्रता कर ली। एक समुदाय था, इसका नाम था टोटानेक। उस समय जो है एजटेक शासक जो है मोंटेजुमा था और टोटानेक लोग जो है एजटेक शासन से अलग होना चाहते थे। अब सुनो यहाँ पे हुआ क्या, यहाँ पे बहुत बड़ी चाल चली इन लोगों ने। उधर एक समुदाय था, इसका नाम था टोटानेक, टोटानेक समुदाय था। और जब ये कॉर्टेस आया यहाँ पर तो इसने क्या किया, इसने जो है टोटानेक समुदाय से दोस्ती कर ली। और जो टोटानेक जो था ना वो किसके अधीन था, तो जो एजटेक समुदाय का जो शासक था इसका नाम था मोंटेजुमा, इसके अधीन था। लेकिन ये जो टोटानेक समुदाय जो थे ये इनसे अलग होना चाहते थे। किससे अलग? मोंटेजुमा से अलग होना चाहते थे। तो इन्होंने क्या किया भाई, इन्होंने जो है इनसे दोस्ती का हाथ बढ़ाया। किसकी बात कर रहा हूं मैं, मैं बात, बात, बात कर रहा हूं मैं कॉर्टेस की। स्पेनी नागरिकों ने जो है टेलेक्स कलानो पर आक्रमण किया। टेलेक्स जगह का नाम है, टेलेक्स कलानो जो है खूंखार लड़ाकू थे जिन्होंने जो है जबरदस्त प्रतिरोध किया। तो ये भी एक जनजाति थी, एक लड़ाकू थे, और इन पर जो है किसके द्वारा हमला किया गया, स्पेनिश सैनिकों के द्वारा जो है हमला किया गया। परंतु अंततः जो है समर्पण कर दिया, लेकिन ये टिक नहीं पाए क्योंकि इनके पास जो है इतनी ज्यादा टेक्नोलॉजी थी नहीं। ये बहुत ही बहादुरी से लड़े, लेकिन फिर भी जो है ये स्पेन के सैनिकों के आगे नहीं टिक पाते। उसके बाद जो है टेनो टेनोक्यूटलान, है ना, इनका नाम थोड़ा अजीब है, टेनोक्यूटलान नाम है इसका। उसके बाद जो है टेनोक्यूटलान की ओर से बड़े, जहां से जो है 8 नवंबर 1519 को पहुंच गए। टेनोक्यूटलान स्पेन के सबसे बड़े शहर सेवली से दो गुना अधिक जनसंख्या वाला जो है जो है नगर था, आप बोल सकते हो। थोड़े से इनके नाम बेटा अजीब है, थोड़ा सा आपको शायद बोलने में दिक्कत हो तो याद करने पड़ेंगे। तो यहां पर कहने का मतलब यह है, धीरे धीरे करके जो है अलग अलग जो नए नए इन्हें शहर मिले, जैसे हम यहाँ पे बात हो रही है टेनोक्यूटलान की। टेनोक्यूटलान जो इनका शहर जो था ये स्पेन का जो सबसे बड़े शहर है, स्पेन का जो सबसे बड़ा शहर है इसका नाम था सेवली, इससे भी दुगना था, इससे भी बहुत बड़ा था, लगभग जो है एक लाख आबादी थी यहाँ पर, बहुत बड़ा, काफी बड़ा शहर था। इस पर भी जाके जो है इन्होंने कब्जा कर लिया। किस शहर की बात कर रहा हूं मैं, मैं टेनोक्यूटलान के बारे में बात कर रहा हूं। एजटेक शासक जो है मोंटेजुमा ने कॉर्टेस का जो है हार्दिक स्वागत किया, किंतु जो है कॉर्टेस ने सम्राट को नजरबंद कर लिया और स्वयं उसके नाम पर जो है शासन चलाने लगा। फिर क्या हुआ भाई, यहाँ पर हुआ ये जो अंग्रेज चाल चलते थे अपनी, वही चाल जो है ये लोग चलने लगे। एजटेक का जो शासक था इसका नाम था मोंटेजुमा, इसने काफी अच्छा स्वागत किया कॉर्टेस का, लेकिन उल्टा इसने क्या किया, इसने ये राजा को जो है नजरबंद कर लिया, मतलब शासन गद्दी से हटा दिया, नजरबंद कर लिया और खुद ही जाके जो है शासन करने लगा। कॉर्टेस को अपने सहायक एल्वाडोर को जो है सब कुछ जो है सौंप कर क्यूबा लौट लौटना पड़ा। अब ये कहाँ लौट के यहाँ से आया था, क्यूबा लौट गया, और इसका एक सहायक था, इसका एक हेल्पर था, इसका नाम था एल्वाडोरा। क्या नाम था इसका, एल्वारेडो, एल्वारेडो नाम था इसका। एल्वारेडो को सब कुछ सौंप कर जो है क्यूबा लौट गया, जिसने जो है जनता के विद्रोह को दबाने के लिए हुई जिल पॉकटली के जो है वसंतोत्सव के में जो कत्लेआम का आदेश दे दिया था। एक इनका एक इनका कोई उत्सव हुआ करता होगा लोकल के लोगों का, जिनका नाम, जिस उत्सव का नाम था हुई जिल पॉकटली, है ना, इनका थोड़ा सा नाम अलग है, हुई जिल पॉकटली नाम है। ये जो उत्सव हुआ, ये जो पूरा ये जो उत्सव होता था बेसिकली, इसमें जो है इसने क्या किया, बहुत ज्यादा कत्लेआम का आदेश दे दिया कि मार दो जो भी मिले। कॉर्टेस ने जो है मोंटेजुमा की मृत्यु के पश्चात नवनिर्वाचित राजा क्वेटोमॉक के विरुद्ध जो है रणनीति बनाने के लिए टेलेक्स क्लान में जो है शरण ली। इसी समय जो है एस्टेक लोग जो है यूरोपीय लोगों के साथ आई चेचक के प्रकोप में मर रहे थे। अब एक तरफ क्या चल रहा है, एक तरफ देखो इनके प्रकोप चल रहे हैं। हाँ बेटा इको भी पढ़ा देंगे, ये खत्म हो जाए चैप्टर, इसके बाद मैं जो है इको भी पढ़ा दूंगा, इको भी पढ़ा दूंगा बेटा, है ना, पहले ये खत्म हो जाने दो, उसके बाद इको भी पढ़ा दूंगा, ठीक है, चिंता मत करो। अब हुआ क्या भाई, अब हुआ ये, जैसे ये जो राजा होता है मोंटेजुमा, इसकी मृत्यु हो जाती है, और जब इसकी मृत्यु हो जाती है तो इसके बाद जो है जो नया राजा होता है, है ना, इसका नाम होता है केवेटोमोक, इसके विरुद्ध जो है यहाँ पर रणनीति बनाई जाती है। और यहाँ पर ये क्या करता है, ये जो एक जगह होती है टेलेक्स कलाम नाम की, वहां पर शरण लेता है। और इसी समय क्या होता है, इस समय जो एस्टेक लोग होते हैं वो यूरोपीय लोगों के जो है संपर्क में आते हैं और यहाँ पर एक नई बीमारी शुरू होती है, इसका नाम था छोटी चेचक। मतलब इन्हें जो है कोई ज्यादा युद्ध नहीं लड़ना पड़ा। छोटी चेचक जो बीमारी होती है वो एस्टेक के जनसंख्या को पूरी तरह से जो है नष्ट कर देती है, क्योंकि इनके अंदर जो है रोग प्रतिरोधक क्षमता नहीं थी इस बीमारी से लड़ने के लिए। तो ये जो जनसंख्या होती है एस्टेक की, जो अमेरिका की मूल जनसंख्या होती है, जो जो मूल निवासी होते हैं, इनकी धीरे धीरे करके जो है मृत्यु होने लगती है। कॉर्टेस ने आखिरी लड़ाई 180 सैनिकों और 30 घोड़ों के साथ टेनोक्टिटलान पर आक्रमण किया और अंततः मैक्सिको जीत लिया। कॉर्टेस मैक्सिको में जो है न्यू स्पेन का कैप्टन जनरल बन गया। उसे जो है चार्ल्स पंचम ने अनेक सम्मानों से जो है विभूषित किया। अब बात कर लेते हैं फिर ऐसे करके धीरे धीरे करके बीमारी फैला के लड़ाई लड़के आखिरी युद्ध इसने जो लड़ा था एक सौ अस्सी सैनिक और तीस घुड़सवार थे इसके साथ में। इसके साथ ही जो है इसने टेनोक्टिटलान पर आक्रमण किया था और इसी के साथ में जो है इसने पूरे मैक्सिको को अपने हाथ में ले लिया। और कॉर्टेज मैक्सिको का जो है एक क्या ना मतलब एक होता है ना एक नए स्पेन की जो है स्थापना की और इसको जो है नया कैप्टन जनरल भी बना दिया जाता है। जब से कैप्टन जनरल बना दिया जाता है तो भाई इनके जो देश मतलब चार्ल्स पंचम की हम बात करें, स्पेन के जो राजा होते हैं उस टाइम पर, इन्हें जो है कई सम्मानों से जो है पूछते हैं। ठीक है, मैक्सिको से जो है स्पेनियों ने अपना नियंत्रण गुआतेमाला, निकारागुआ और होंडुरास पर भी स्थापित कर लिया। तो मतलब धीरे धीरे करके जो स्पेनिश लोग थे इन्होंने जो है गुआतेमाला की बात करूं मैं, निकारागुआ की बात करूं मैं, या फिर होंडुरास की बात करूं, इन तीनों पर ही जो है अपना कब्जा जमा लिया। तो I hope आपको इतना जो है क्लियर हो गया होगा।
ठीक है ना। अब बात कर लेते हैं हम पिजारो और इक्का के लोगों की बात। अब इन पर कैसे कब्जा किया, धीरे धीरे ये तो पढ़ रहे हैं हम कि कैसे जो है किस पर कब्जा हुआ धीरे धीरे। तो इसकी हम बात कर लेते हैं। पिजारो एक निर्धन और निरक्षर व्यक्ति था, पिजारो की बात करें, है ना। पिजारो की हम बात करें कि अनपढ़ था ये और एक निर्धन गरीब था। वह 1502 में जो है सेना में भर्ती होकर कैरिबियन द्वीप समूह पर आया था। कैरिबियन द्वीप समूह में आया ये। पिजारो ने कहानियों में सुना रखा था कि इक्का राज जो है चांदी और सोने का देश है, ऐसा सुना था इन्होंने कि इनके जो इक्का के राज है इन पर काफी सोने चांदी काफी भर के भरा पड़ा, पड़ा हुआ है इन पे। जब पिजारो जो है कैरिबियन द्वीप समूह की यात्रा से वापस स्पेन आया तो उसने जो है स्पेन के राजा को इक्का राज के बारे में बताया, जिसे सुनकर जो है राजा के मन में लोभ जागृत हुआ। अब इसने जब बताया अपने राजा को भैया वहां पर जो है सोने चांदी, एक वैसी भी एक मतलब कहानी बहुत प्रसिद्ध हुई थी एल डोराडो नाम से, कि एल डोराडो नाम की जगह है अमेरिका में, वहां पर सोना चांदी बहुत ज्यादा है। ऐसी इन्होंने जो है जब ये गए अपने स्पेन में वापस अपने घर पिजारो, तो इन्होंने राजा को बहुत बताया कि भाई यहाँ पर काफी सोना चांदी है। अतः जो है स्पेन के राजा ने जो है पिजारो को इक्का राज का विजय प्राप्त करने हेतु भेजा। तो बोल दिया कि भैया जाओ तुम लड़ो जाके, ठीक है। 1532 ईस्वी में जो है अतहुल्ला अल्पा, इनके नाम थोड़े अजीब से हैं, अताहुल्ला अल्पा ने एक गृह युद्ध के बाद इक्का साम्राज्य का जो है नियंत्रण अपने हाथों में ले लिया। 1532 की बात हो रही है, किसकी बात हो रही है? अताउल्ला की बात हो रही है। अल्लाह ने एक युद्ध में इसी समय जो है पिजारो इक्का साम्राज्य में आया था और उसने जो है धोखे से राजा को बंदी बना लिया। राजा अतुल, देखो अतुल्ला ने नया नया 1532 में कब्जा किया था किसके ऊपर? इक्का के ऊपर, इक्का साम्राज्य के ऊपर। फिर उसी समय जो है ये जो पिजारो जो था ये आया था नया नया, और इसने क्या किया, इसने जो है धोखे से बाई चीटिंग करके जो है इसने अताउल्ला को जो है अपने कब्जे में ले लिया। राजा अताउल्पा ने जो है अपने आपको मुक्त कराने के लिए पिजारो के एक कमरे भर सोना फिरौती में देने का प्रस्ताव किया। भैया इन्होंने बोला कि किसने, अताउल्पा ने बोला कि अगर तुम हमें छोड़ दोगे तो मैं तुम्हें एक पूरा कमरा भर के सोने चांदी से भर के जो हम तुम्हें सामान देंगे। आज तक के इतिहास में इतनी बड़ी फिरौती किसी को नहीं मिली थी, मतलब ये इतिहास की सबसे बड़ी फिरौती थी कि अगर तुम हमें छोड़ दोगे तो हम तुम्हें इतना सोना चांदी देंगे कमरा भर के, है ना। किंतु जो है पिजारो ने वचन ना निभाकर राजा की हत्या कर दी। ओ हो हो, मतलब यहाँ पे क्या हुआ, राजा की जो है हत्या कर दी गई, बिल्कुल हत्या कर दी, मार दिया गया राजा को। मतलब फिरौती, राजा को बंदी बना लिया, राजा ने फिरौती दी कि बताओ मुंह मांगी कीमत, एक कमरा भर के सोना चांदी ले जाओ, नहीं माना और इसने जो है राजा को मार दिया। 1534 में इक्का साम्राज्य में विद्रोह भड़क उठा जो दो वर्ष तक चलता रहा, जिसमें जो है हजारों लोग युद्ध में और महामारियों मारे गए। एक तो युद्ध चल रहा था, दूसरी तरफ महामारी चल रही थी, छोटी छोटी चेचक की। छोटी चेचक की वजह से इक्का के लोग भी प्रभावित हुए। तो मैंने बोला ना 40 से 50% जो पॉपुलेशन होती है अमेरिका की वो तो ऐसी मर जाती है। अंततः पिजारो का इक्का जो है साम्राज्य पर अधिपत्य हो गया।
दो साल के भीतर। अपने पाँच सालों में जो है स्पेनियों ने पोट, पोटोसी की खानों में चांदी की विशाल भंडारों का जो पता लगा लिया था, उन खानों में काम करने के लिए जो है इक्का के लोगों को जो है गुलाम बनाया गया। अब जो इक्का के लोग थे बेचारे, वो वहाँ पे गुलामी की तरह जी रहे थे, मतलब जिनकी जगह थी उनको जो है अपनी ही जगह पे, अपने ही देश में जो है गुलाम की तरह जो है काम करना पड़ रहा था। इन्होंने जो भी इनके सोने चांदी के जो भी इनके खदानें थी, वहाँ पर ये जो इक्का के लोग थे जिन्हें गुलाम बना के रखा था, इन्हीं से जो है काम करवाया जाता था। तो ये सारी जो चीजें हैं वो चल रही थी वहां पर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात कर लेते हैं किसके बारे में, अब बात कर लेते हैं कैब्राल और ब्राजील के बारे में। कैब्राल के बारे में बात करते हैं और क्राबिल, कैब्राल एक, कैब्राल की हम बात करें व्यक्ति का नाम है, और ब्राजील की हम बात कर लेते हैं, ब्राजील भी तो अमेरिका में ही है, नीचे हम थोड़ा सा आएंगे नीचे। तो 1500 में जो है पुर्तगाल निवासी पेड्रो अल्वारेस कैब्राल, बहुत बड़े ये भाई मतलब बहुत बड़े एक्सप्लोरर थे, है ना। जहाजों का एक शानदार जुलूस लेकर जो है भारत के लिए रवाना हुए, किंतु जो है समुद्री तूफानों से बचने के लिए उसने पश्चिमी अफ्रीका का एक बड़ा चक्कर लगाया और ब्राजील के समुद्र तट पर पहुंचा। मतलब ये कहाँ आ रहा था, पेड्रो अल्वारेस कैब्राल की, कैब्राल की हम बात करें, आना तो भारत चाहता था, लेकिन तूफान से बचने के लिए जो है इसने एक पूरा घूमते हुए, मतलब अफ्रीका से घूमते हुए जो है ये कहाँ पहुंच गया, पश्चिमी अफ्रीका का एक बड़ा चक्कर लगाकर जो है ये ब्राजील पहुंच गया, है ना, ब्राजील के समुद्री तट पर पहुंचा। इस प्रकार जो है ब्राजील पर पुर्तगाली नियंत्रण अचानक ही हुआ था। इस प्रदेश में जो है ब्राजील, ब्राजील वुड वृक्ष बहुतायत से मिलता था। इसी के नाम पर जो यूरोप वासियों ने इसका नाम ब्राजील रख दिया। मतलब एक वुड था, मतलब एक लकड़ी थी, इसका नाम था ब्राजील वुड, इसे बोला जाता था। ये लकड़ी बहुत ज्यादा आप बोल सकते हो बहुत आयत थी, बहुत ज्यादा कीमत थी इसकी। तो इसी के नाम पर जो है यहाँ पे इसका नाम ब्राजील रख दिया गया। ब्राजील के मूल निवासी लोहे के चाकू, छुरियां और आरियों को अद्भुत वस्तु मानते थे, अतः वे इन वस्तुओं के बदले जो है वे अपनी कीमती वस्तुओं को देने के लिए तैयार हो जाते थे। मतलब सोच के देखो, इनके लिए जो चाकू है, तलवार जो है, लोहे की जो चीजें हैं, उसके बदले अपनी जो कीमती चीजें हैं लाइक सोना चांदी वगैरह जो है उसे देने के लिए तैयार थे लोग, क्योंकि इनके लिए जो है ये जो वस्तुएं हैं, आरी, छुरियां, चाकू, इनकी कीमत ज्यादा है, ये ऐसा माना करते थे, ठीक है। तो इमारती लकड़ी के व्यापार, मतलब जैसे ये जो ब्राजील वुड की हम बात करें, इससे जो है लकड़ियां वगैरह बनती थी, जहाज बनते थे, इमारती लकड़ी बनती थी। तो इमारती लकड़ी के व्यापार के कारण जो है पुर्तगाली व फ्रांसीसी व्यापारियों में भयंकर संघर्ष हुए, जिसमें जो है पुर्तगालियों की विजय हुई। 1540 ईस्वी से जो है पुर्तगालियों ने बड़े बड़े बगानों में गन्ना उगाने लगे। आपने देखा होगा ना चीनी, चीनी के मामले में भाई ब्राजील भी बहुत आगे है। 1540 में पुर्तगालियों ने बड़े बड़े बगानों में गन्ना उगाई और चीनी बनाने के लिए जो है मिलें चलाना शुरू कर दी। यह चीनी यूरोपीय बाजारों में जो है बेची जाती थी। मतलब गन्ने की खेती कहाँ हो रही है, ब्राजील जो है गन्ने की खेती के मामले में अग्रणी है, काफी अच्छा खासा वहां पे गन्ना होता है। उधर गन्ने की खेती होती थी, मिल बनाई जाती थी, वहां पे चीनी पैदा होती थी, उस चीनी को जो है यूरोपीय बाजार में बेचा जाता था, ठीक है। पंद्रह सौ उनचास ईस्वी में जो है ब्राजील में पुर्तगाली राज्य के अधीन एक औपचारिक सरकार की स्थापना की गई और भैया सल्वाडोर को जो है उसकी राजधानी बनाया गया। मतलब ब्राजील को क्या है, ब्राजील की हम बात करें तो यहाँ पर जो है इसे पुर्तगाली राज के अंदर शामिल कर लिया जाता है, सरकार बनाई जाती है, औपचारिक सरकार बनाई जाती है, और वहाँ पर जो है इसको सेल्वाडोर नाम है ना, सेल्वाडोर या फिर भैया बोल लो या फिर सेल्वाडोर बोल लो, सेल्वाडोर को जो है उसकी राजधानी घोषित कर दिया जाता है। किसकी बात कर रहा हूँ मैं? ब्राजील की बात कर रहा हूँ। तो इस तरीके से पुर्तगाली जो होते हैं वो जो है ब्राजील पे अपना कब्जा करने में सफल रहते हैं, है ना। तो भैया कैब्राल जो थे इन्होंने ब्राजील पे अपना पकड़ बना ली। पिजारो की हम बात करें, ये स्पेन के थे, इन्होंने जो है इक्का पे अपनी पकड़ जमा ली। और वहीं हम बात करूँ कॉर्टेस की, इन्होंने जो है एग्जैक्ट जो लोग थे एग्जैक्ट, इन पर जो है पकड़ अच्छे से जमा ली। तो ये कहानी थी भाई पकड़ जमाने की। अब जो हमारा आखिरी जो टॉपिक है ये रह गया, उसके बाद हम कुछ चीजों के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं विजय, उपनिवेश और दास व्यापार। अब किस तरीके से जो है यहाँ पर ये जीतेंगे इसको, किस तरीके से ये इसे अपना उपनिवेश बनाएँगे, मतलब अपना गुलाम बना लेंगे, और किस तरीके से जो है यहाँ पर दास प्रथा चलेगी। दास प्रथा मतलब वहाँ के ही लोगों को, वहाँ के जो मूल निवासी थे उन्हें कैसे दास बनाया जाएगा, गुलाम बनाया जाएगा, उसके बारे में जो है हम बात करेंगे, ठीक है। चलिए तो देखो अमेरिका, अमेरिका, अमेरिका लिखा हुआ है, अमेरिका, अमेरिका लिख लो, ठीक है। अमेरिका, अमेरिका की खोज के यूरोपीय वासियों के लिए जो है दीर्घकालीन परिणाम निकले। दीर्घकालीन क्या होता है? दीर्घकालीन का मतलब होता है लंबे समय के, लंबे समय के लिए, बहुत लंबे, जो कोई लॉन्ग टर्म में चीज हो जाती है ना उसे हम बोलते हैं दीर्घकालीन, ठीक है। तो अमेरिका की खोज के जो है यूरोप वासियों के लिए दीर्घकालीन परिणाम निकले। सोने चांदी की बाढ़ ने अंतरराष्ट्रीय व्यापार और औद्योगिकरण का जो है और अधिक जो है विस्तार कर दिया। यहाँ पे सबसे अच्छी बात क्या थी, अमेरिका में जब ये आए तो इन्हें सोने चांदी के भंडार बहुत मिले। एल डोराडो एक मैंने बताया था ना कल, एल डोराडो नाम की एक जगह थी, मतलब एक जो होता है ना कि एक यूटोपियन सिटी था बेसिकली, कि ऐसा बोला जाता था अमेरिका में कहीं बहुत ज्यादा जो है सोना चांदी है। तो जब इन्हें सोने चांदी की इन्हें हाथ, इनके हाथ में लगा, तो मैंने तो बताया था वहाँ के जनसमूह जो थे वो सोने चांदी के बदले जो है सस्ती चीजें लेना प्रेफर करते थे, छुरियाँ और तलवार वगैरह, उसके बदले वो सोना, सोने में पेमेंट किया करते थे। तो यहाँ पे सोना जो है भर भर के था। और जब ये यूरोप वासियों को पता चला तो इन्होंने, इन्हें लगा कि भाई यहाँ पे जो है कंट्रोल करना है, यहाँ पे उपनिवेश करना ही फायदेमंद रहेगा, है ना। तो देखो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की हम बात करें और मैं औद्योगिकरण की बात करूँ तो इसका जो है एक नया विस्तार हुआ और कहीं ना कहीं यूरोप को अमीर बनाने के लिए जो है यहाँ पर इनका जो है बहुत बड़ा रोल है, ठीक है। इन खोजों का लाभ स्पेन और पुर्तगाल की अपेक्षा जो है अटलांटिक महासागर के किनारे स्थित इंग्लैंड, फ्रांस, बेल्जियम और हॉलैंड जैसे देशों को अधिक मिला। देखो खोज तो किसने की थी? खोज तो स्पेन ने की थी और पुर्तगाल ने की थी, लेकिन आप जैसे अटलांटिक महासागर आप देखोगे ना तो अटलांटिक महासागर की तरफ हम देखें तो वहाँ से जो है उसके जो किनारे में जो भी देश है, जैसे इंग्लैंड हो गया, फ्रांस हो गया, तभी आप देखोगे ना इंग्लैंड जाके वहाँ कब्जा कर लेगा, है ना, फ्रांस जाके भी वहाँ कब्जा कर लेगा। बाद में जो इंग्लैंड के ही लोग जो वहाँ पे बस बस जाएँगे जाके, तो वही अपने आप को अमेरिकन बुलाने लगेंगे, है ना, और इंग्लैंड से बिल्कुल अपना संबंध तोड़ देंगे, है ना, और उसमें जो है फ्रांस इनकी बहुत ज्यादा मदद करेगा। तो जो अटलांटिक महासागर के किनारे जितने भी देश थे, जैसे फ्रांस की मैं बात करूँ तो इन, इनसे काफी नजदीक था अमेरिका, इनसे काफी नजदीक था। तो यहाँ से जो है ये लोग काफी आप बोल सकते हो यहाँ पर व्यापार किया करते थे। बेल्जियम की हम बात करें, हॉलैंड की बात करें, इन देशों को अधिक अधिक फ़ायदा मिला। यूरोप वासियों को जो है नई दुनिया में पैदा होने वाली नई नई चीज़ें, जैसे कि हाँ अब यहाँ पे मैं बात करूँ, ये आपने क्लास टेंथ में ही पढ़ा होगा, याद करो क्लास टेंथ में भूमंडीकरण विश्व का बनना एक चैप्टर है, जहाँ पे मैंने बताया जब कोलंबस गया था वहाँ पर, स्पेन का नागरिक था, तो उसे पता चला कि यहाँ पर नई नई चीज़ें, आलू, भाई आलू जो है आज के टाइम पर सब्जियों का राजा है। आलू की अगर मैं बात करूँ, आलू की खोज कहाँ हुई? आलू की जो खोज हुई है वो कहाँ हुई है आलू की खोज? तो भाई आलू की खोज तो अमेरिका में हुई थी। अमेरिका में लोग पहले से आलू खा रहे थे, उसके बाद भाई पूरी दुनिया में आलू खाए जाने लगे। आज तो भैया, आज तो मेन सब्जी में आपकी टमाटर आलू की सब्जी बन जाती होगी। लोग जो है सुबह सुबह नाश्ते में आलू खाना पसंद करते हैं, ठीक है। तो यह तंबाकू की हम बात करें भाई, टोबैको जो हो गई है ना, आलू, गन्ने की ची-, गन्ने की चीनी, ककाओ, लाल मिर्च, रबड़, ये सब कहाँ से मिली है भाई? ये सब जो है वहाँ पर ही खोज की गई है, ठीक है। 1601 में जो है स्पेन के फिलिप द्वितीय ने सार्वजनिक रूप से बेगार प्रथा पर रोक लगा दी। अच्छा, यहाँ पर देखो बेगार प्रथा क्या थी, बेगार प्रथा क्या थी? बेगार प्रथा का मतलब होता है, बेगार सिस्टम होता है बेसिकली। इसका मतलब होता है कि बिना किसी आप पेमेंट के, बिना किसी मजदूरी के जो आप किसी के अंडर में रह के काम कर रहे हो, उसको हम बेगार सिस्टम बोल देते हैं। मतलब आप किसी के लिए काम भी कर रहे हो और आपको उसके लिए कोई पैसा नहीं दिया जा रहा, बस आपको खाने के लिए थोड़ा बहुत मिल जाता है और आप पे कई सारे अत्याचार किए जाते हैं और कोई भी जो आपको श्रमिक वगैरह पेमेंट वगैरह जो है कोई भी नहीं की जाती, उसे हम बेगार सिस्टम बोल देते हैं। तो यहाँ पर 1601 की अगर हम बात करूं तो फिलिप द्वितीय जो था, राजा जो था स्पेन का, उसने ये पब्लिकली जो है मना कर दिया, बैन लगा दिया इस पर, है ना, रोक लगा दी। किंतु उसके ही एक गुप्त आदेश से यह प्रथा जारी रही, है ना। लेकिन भाई मतलब ये उसने सार्वजनिक तो बोल दिया था, लेकिन फिर भी जो है कहीं ना कहीं चीजें हो रही थी। सोने की खानों में जो है काम करने के लिए श्रम की मांग बनी हुई थी, इसलिए अफ्रीका से गुलाम लोगों को जो है मंगाकर अमेरिकी महाद्वीपों में जो है भेजा गया। अब सुनो, यहाँ पर आज के टाइम पर आप देखते हो ना, अमेरिका में ब्लैक्स भी रहते हैं, व्हाइट्स भी रहते हैं, है ना। ये अलग एक रिवोल्यूशन हुआ था, क्रांति हुई थी, ब्लैक्स की जो क्रांति बोली जाती है। तो ये जो ब्लैक्स है अमेरिका में आए कहाँ से? तो ये जो है अफ्रीका से जो है अमेरिका ले जाए गए थे, क्योंकि वहां पर नई नई खदानों का जो खदानें हैं सोने की चांदी की, वहां इन्हें ले जाया जाता था। कहां से? अफ्रीका से। अफ्रीका से गुलाम जो है कहां ले जाए जाते थे? अमेरिका में। और अमेरिका में इन्हें सोने चांदी या फिर जो बड़े बड़े बगान हैं इनमें जो है इन्हें काम कराया जाता था। और काम कराया जब जाता था तो इनकी कंडीशन बहुत खराब थी। तो ऐसे ही इनके जो पूर्वज जो थे, आज के टाइम पर जो भी आपको ब्लैक ब्लैक अमेरिकन दिखते हैं, इनके जो पूर्वज थे वो कैसे भी ना कैसे भी करके अफ्रीका से गुलाम की तरह गए होंगे अमेरिका में, और वहां जो है इन्होंने गुलामी की, और धीरे धीरे जब सारी चीज़ें ठीक होने लगी तो ये वहां पर ही जाके इन्होंने अपना पूरी फैमिली जो है बसा ली। तो इनको क्या बोलते हैं? इनको हम एफ्रो अमेरिकन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एफ्रो अमेरिकन, यानी कि जो अफ्रीका से आके अमेरिका में बस गए थे। सिंपल सा है, है ना। तो सोने की खानों में जो है काम करने के लिए श्रम की मांग बनी हुई थी, इसलिए अफ्रीका से गुलाम लोगों को मंगाकर अमेरिका महाद्वीप पे भेजा जाता था। कहा जाता था कि ब्राजील में 36 लाख से अधिक जो है अफ्रीकी गुलाम का आयात किया गया। 36 लाख, सोच के देखो 36 लाख। अब जब 36 लाख गुलामों को आयात किया गया तो वहीं पे जो है उन्होंने अपनी पॉपुलेशन बना दी। उपसंहार की बात कर लेते हैं भाई, है ना। तो 1776 में जो है 13 उत्तरी अमेरिकी उपनिवेशों ने ब्रिटेन के विरुद्ध जो है विद्रोह करके संयुक्त राज्य अमेरिका का जो है निर्माण कर लिया। अब यहाँ पर बात हो रही है उपसंहार, किस तरीके से जो है अमेरिका जो है आज के टाइम पर अमेरिका बना। पहले ये बताओ समझ में आ रहा है नहीं आ रहा, ये बताओ फटाफट से बताओ जल्दी से, क्लियर हो रहा है नहीं हो रहा है बताओ पहले।
ठीक है, क्लियर है? चलिए क्लियर है ना, चलिए ठीक है। हाँ, तो यहाँ पर हमने बेसिकली इस टॉपिक में हम क्या पढ़ रहे हैं कि किस तरीके से समाप्ति हुई इन सारी चीज़ों की, किस तरीके से अमेरिका को जो उपनिवेश बनाया था उसकी समाप्ति कैसे होती है। तो उसमें भी जो है यहाँ पर जो यूरोपीय लोग थे, जो यूरोप से यहाँ पे आके बस गए थे, इनका बहुत बड़ा रोल रहा है। ठीक है, जो अमेरिका, जैसे मान के चलो जो यूरोप के जो लोग हैं वो आगे यहाँ पे उन्होंने अपने आप को अमेरिकन बोलना शुरू कर दिया। तो सत्रह सौ छिहत्तर की बात है, है ना, तेरह उत्तरी अमेरिकी की बात करें, तेरह उत्तरी अमेरिकी जो उपनिवेश थे, जो कहीं ना कहीं जो ब्रिटे, ब्रिटिशर्स के कंट्रोल में थे, है ना, तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो है ब्रिटे, ब्रिटेन के अगेंस्ट जो है इन्होंने जंग छेड़ दी, फ्रांस ने इनकी हेल्प की और यहाँ पर जो है एक नया राष्ट्र का निर्माण होता है, इसको बोला जाता है संयुक्त राष्ट्र अमेरिका। दक्षिणी अमेरिका को जो है आज जो है लैटिन अमेरिका भी कहा जाता है। दक्षिण मतलब जो अमेरिका का दक्षिणी भाग है, ये उत्तरी अमेरिका है और नीचे आप देखोगे ये दक्षिणी अमेरिका है, दक्षिणी, दक्षिणी अमेरिका है, ठीक है, नीचे वाला भाग को, क्योंकि स्पेनी और पुर्तगाली दोनों भाषाएं जो है लैटिन भाषा परिवार की ही है। ठीक है, तो इसको लैटिन अमेरिका क्यों बोलते हैं? अगर हम बात करें लैटिन अमेरिका, देखो लैटिन भाषा है जो किससे निकल के आई है, तो दक्षिणी अमेरिका पर, अमेरिका पे राज किसने किया है? तो दक्षिणी अमेरिका पे जो है स्पेनिश, स्पेनियों ने और पुर्तगाली लोगों ने राज किया है, है ना। और इनके यहाँ पर जो लैटिन भाषा है बेसिकली वो इसी, इसी परिवार का हिस्सा है ना, तो लैटिन भाषा जो है परिवार की ही है। तो ये दोनों जो भाषा है, पुर्तगाली की हम बात करें और स्पेनिश की बात करें, ये लैटिन भाषा परिवार से ही है। ठीक है, तो इस वजह से जो है इसे लैटिन अमेरिका भी बोला जाता है। वहां के निवासी अधिकतर जो है देशज यूरोपीय, जिन्हें जो है क्रियोल कहा जाता है, यूरोपीय और अफ्रीकी मूल के हैं। इनमें से जो है अधिकांश लोग कैथोलिक धर्म को मानते हैं। कैथोलिक धर्म मतलब, कैथोलिक मतलब ये जो क्रिश्चियंस के अंदर ही होता है, कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट्स होते हैं बेसिकली, तो ईसाई धर्म के अंदर ही कैथोलिक्स होते हैं, अलग अलग सेक्ट्स होते हैं, तो ये कैथोलिक धर्म को जो है मानते हैं, है ना। और इन्हें क्या बोला जाता है, इन्हें जो क्रोल, क्रियोल बोला जाता है। और ये ज्यादातर कहाँ के हैं, तो अफ्रीकी मूल के हैं, क्योंकि भाई जब इन्हें अफ्रीका से ले जाते थे तो दक्षिण अमेरिका में ही ले जाते थे, गुलाम बना के इन्हें। ठीक है, क्लियर हुआ। चलिए अब बात कर लेते हैं, देखो अब जैसे कुछ कुछ टर्म्स हैं जिनके इस्तेमाल जो है चैप्टर्स में हुए हैं, इन टर्म्स की बात कर लेते हैं, कौन कौन से टर्म्स इस्तेमाल हुए हैं। जैसे एक टर्म इस्तेमाल हुआ है रोजा, आ, रोजना मचा, जो यूरोपवासी, हाँ ये क्या, इसका मतलब आ, आपको बताया गया है यहाँ पर कि रोजना मचा, रोजना मचा क्या है, तो जो यूरोपवासी अमेरिका की यात्राओं पर गए थे अपने साथ कुछ डायरियां रखते थे जिनमें वे अपनी यात्राओं का दैनिक विवरण लिखते थे। उन्हें क्या बोला जाता था, उन्हें बोला जाता था रोजना मचा, रोजना मचा। ठीक है, तो याद कर लो, इनके सारे के मतलब आपको याद होने चाहिए। ठीक है, हैमक क्या है, हैमक की हम बात करें, हैमक किसको बोलते हैं, हैमक की हम बात कर लेते हैं। तो अगर मैं हैमक की बात करूं तो आरावाक लोगों में बुनाई की कला जो है बहुत विकसित थी, इनमें जो है उनके द्वारा बनाए गए झूले भी थे।
तो ये आरावाक जो लोग थे, इनका समुदाय था, ये बुनाई में बहुत निपुण हुआ करते थे, है ना। और ये जो है झूले भी बनाते थे जिन्हें जो है यूरोपीय लोग बहुत पसंद करते थे, और इन झूलों को ही क्या बोला जाता था, हैमक बोला जाता था। तो ये सारे टर्म्स हैं बेसिकली, आपको याद करने पड़ेंगे, ठीक है। ब्राजील की हम बात कर लेते हैं, ब्राजील। तो ब्राजील की हम बात करें, तुपीनाम्बा कहे जाने वाले लोग जो है दक्षिण अमेरिका में पूर्वी समुद्र तट पर और ब्राजील वुड नामक पेड़ों के जंगलों में बसे हुए थे। तो ये ब्राजील जो आप देश देख रहे हो ना आप, तो ब्राजील वुड नाम का एक वृक्ष हुआ करता था और इन्हीं वृक्षों में जो है ये तुपीनाम्बा नाम के जो है लोग रहा करते थे, है ना। इसी ब्राजील वुड वृक्षों के नाम पर ही जो है ब्राजील का नाम पड़ा हुआ। तो ये जो ये जो ब्राजील वुड नाम का जो वृक्ष था, इसी नाम पर जो है इसका पड़ा है, ठीक है ना। क्लियर हुआ? चलिए आगे बढ़ते हैं और मैक्सली की बात कर लेते हैं। ये क्या है भाई? मैक्सली, मैक्सिली क्या बोलते हैं? मैक्स, मैक्सिली मैक्सिको से ही आया है। तो बारहवीं शताब्दी में एजटेक के जो लोग थे उत्तर में आकर जो है मध्यवर्ती घाटी में बस गए। उत्तर की बात हो रही है, उत्तरी अमेरिका की बात हो रही है। इसका नामकरण उन्होंने अपने मैक्सली नामक देवता के नाम पर रखा, जो आज के नाम पर मैक्सिको के नाम से आया। मतलब मैक्सिको के नाम, मैक्सिको जो देश है वो मैक्सली से ही आया है। और मैक्सली क्या है? एक देवता का नाम है जो कि एजटेक के लोग जब थे इनको द्वारा दिया गया था। तो इन्हें जो है किसका बोला जाता है? इन्हें जो है मैक्सली बोला जाता था और इसी के नाम पर जो है देश का नाम पड़ा मैक्सिको। सिंपल सा है, ठीक है। चनाप्पा की बात कर लेते हैं। चनाप्पा, चनाप्पा क्या था? तो एजटेक लोगों ने सरकंडे की बहुत सी जो है चटाइयां बुनकर और उन्हें जो है मिट्टी तथा पत्तों से ढककर जो है, ठीक है, तो इन्हें ही बोला जाता था बेसिकली। तो चटाइयां बुनते थे सरकंडों से और उन्हें जो है मिट्टी तथा पत्तों से ढककर मैक्सिको झील में कृत्रिम टापू बनाए, बनाए जिन्हें जो है चिनप्पा कहा जाता था। ठीक, कृत्रिम मतलब कृत्रिम मतलब क्या होता है? हाथों से बना हुआ, हाथों से बने हुए, ठीक है। काल मैकाक के बारे में बात कर लेते हैं। तो एजटेक समाज के कुलीन जो वर्ग के लोग थे, कुलीन मतलब जो बहुत ही अमीर वर्ग के लोग थे, कि बच्चों के विद्यालयों को जो है काल मैकाक कहा जाता था। यहाँ पे जो कुलीन वर्ग के लोग हैं, यानी कि जो अमीर लोग हैं, इनके बच्चे पढ़ा करते थे। यहाँ उन्हें जो है सेना में अधिकारी और धार्मिक नेता बनने के लिए जो है प्रशिक्षित मतलब पढ़ाया जाता था। किसके लिए? सेना में या तो भर्ती होते थे, अच्छी रैंक पे जाया करते थे, या फिर वो जो है धार्मिक नेता बन जाते थे, है ना। तेपोकल्ली की बात करें, तेपोकल्ली, तेपोकल्ली कौन थे भाई? तो एजटेक समाज में अभिजात वर्ग को छोड़कर अन्य जो लोग थे उन्हें क्या बोला जाता था? उन्हें जो है मतलब अन्य लोगों का जो स्कूल था, अभिजात वर्ग के जो स्कूल थे उन्हें क्या बोला जाता था? कालमेकाक। जो अभिजात वर्ग को छोड़कर जो लोग थे वो जिस स्कूल में पढ़ा करते थे उनको बोला जाता था तेपोकल्ले, ठीक है, क्लियर हुआ। क्यूब की बात कर लेते हैं, क्यूब क्या था? तो पेरू के इक्का लोग जो है डोरियों पर गांठ लगाकर गणितीय इकाइयों का हिसाब लगाते थे। इसका तो मैंने पहले ही लेक्चर में बताया था आपको, है ना। इन डोरियों की गांठों को क्यूब बोला जाता था, मतलब डोरियों पे गांठ लगाते थे उसके हिसाब से गणना किया करते थे, ठीक है। सृष्टि शास्त्र की हम बात करें तो सृष्टि शास्त्र जो है विश्व का मानचित्र तैयार करने का विज्ञान था। इसमें जो है स्वर्ग और पृथ्वी दोनों का वर्णन किया जाता है, लेकिन इसे जो है भूगोल और खगोल शास्त्र से अलग शास्त्र माना जाता है। तो इसमें बेसिकली हम क्या करते हैं, इसमें जो है ये बेसिकली जो भी मानचित्र तैयार किए जाते हैं और इसमें हम स्वर्ग की बात करें, पृथ्वी की बात करें, इन दोनों के ही विवरण किया गया है। सिंपल सा बात है, ठीक है ना, क्लियर क्लियर हुआ। और ये कुछ डेफिनेशन हैं, देख लो इन्हें, ठीक है। अब ये किसकी डेफिनेशन ये है, रिका क्वेस्टा की। रिका क्वेस्टा, इसका नाम सुना होगा आपने, रिका क्वेस्टा। ये क्या था, इसके बारे में थोड़ी बात कर लेते हैं। तो रिका क्वेस्टा यहाँ पुनर्विजय ईसाई राजाओं के द्वारा जो है आइबेरियन प्रायद्वीप, स्पेन और पुर्तगाल की बात है, है ना, पर प्राप्त की गई सैनिक विजय थी, जिसके द्वारा जो है इन राजाओं ने चौदह सौ बानवे ईस्वी में इस प्रायद्वीप को अरबों के निरंतर से मुक्त करा दिया था। तो पहले जो आइलैंड था अरबों के पास था, किसकी बात हो रही है, तो आइबेरियन प्रायद्वीप की बात हो रही है। लेकिन यहां पर जो है स्पेन और पुर्तगाल जो था इन्होंने इससे आजाद करवा लिया था अरबों से। कैप्टो कैप्टोलेसियोन ये क्या था भाई, तो यह जो है यह वे इकरारनामे से, इकरारनामा मतलब जो एग्रीमेंट होता है, यानी कि जो प्रण लिया जाता है, जिसकी शुरुआत जो है धर्मयुद्ध की याद में निजी महत्वाकांक्षाओं के कारण हुई थी। इन इकरारनाम इकरारनामों के तहत जो है स्पेन का शासन नए जीते हुए क्षेत्रों पर अपनी प्रभुता जो है स्थापित कर लेता था और जीतने वाले अभियानों के नेताओं को पुरस्कार के रूप में जो है पदवियां और जीते गए देशों पर शासन अधिकार देता था। मतलब यहाँ पे क्या होता था, यहाँ पर जो पुर्तगाल के स्पेन के जो राजा हैं वो जाया करते थे, है ना, जिस देश को उन्होंने जीत लिया तो जब उस, उस, उस प्रांत को जीत लिया करते थे तो वो जो है राजा उन्हें बहुत सारे रिस्पेक्ट दिया करता था, बहुत सारी पदवियां मतलब अलग पोजीशन दिया करता था, और जहां जाके तुमने कब्जा किया है, जहां तुमने जाके उपनिवेश किया है, उसका जो है आपको राजा बना दिया जाता था। तो बेसिकली ये क्या था, काइंड ऑफ एक वो था, एक तरह का जो होता है ना रिवॉर्ड जो होता है वो था ये, ठीक है। नाव क्या है, स्पेनिश भाषा में नाव का शब्द था भारी जहाज। यह शब्द जो अरबी से स्पेनिश भाषा में आया था। अरबी भाषा जो थी उससे जो स्पेनिश में आया, नाव का मतलब होता है भारी भरकम जो जहाज होते हैं उनसे मतलब होता है इनका, ठीक है। बहामा की हम बात करें, बहामा क्या था भाई, तो यहाँ जो है कोलंबस चौदह सौ बानवे ईस्वी में पहुंचा था और इसने जो अमेरिका की खोज की थी। इसने जो है इसका नामकरण इसके चारों ओर छिछले समुद्र से होने, घिरे होने के कारण जो है किया। बहामा एक बहुत ही सुंदर आइलैंड है बेटा, है ना, एक बहुत ही सुंदर द्वीप है। इसे जो है स्पेनिश भाषा में बाजा मार भी बोला जाता है, ठीक है। तो बहामा इसी के नाम से आया है। तो इसी के साथ हमारा जो पूरा चैप्टर है वो फिनिश हो गया है। I hope आपको सारा जो चैप्टर है ये बहुत अच्छे से जो है क्लियर हो गया होगा। अब हम अगली क्लास में history नहीं पढ़ेंगे, हम अगली क्लास में इको पढ़ना शुरू करेंगे, इकोनॉमिक्स, हमारी जो अर्थशास्त्र जो है उसको जो है हम पढ़ना शुरू करेंगे अगली क्लास में, ठीक है। तो I hope आपको सारा जो लेक्चर है ये बहुत अच्छे से जो है क्लियर हो गया होगा। तो अब हम मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। Good bye, take care.